Dear student of class twelve, आज हम लोग biology में चैप्टर सिक्स स्टडी करेंगे। चैप्टर का टॉपिक है molecular basis of inheritance. Inheritance means heredity, transmission of heredity character from parent to the offspring और जनरेशन आफ्टर जनरेशन, जिसके कारण हम लोग का कुछ कैरेक्टर पेरेंट्स से सिमिलर होता है, कुछ कैरेक्टर में हम लोग डिसिमिलर होते हैं। यूनिट ऑफ हेरिडिटी अभी तक हम लोग जान चुके थे, जीन होता है और जीन क्रोमोसोम पे पाया जाता है। और अब ये जीन किसका बना होता है इसका मॉलिक्यूलर बेसिस पे स्टडी करेंगे और ये कैसे ट्रांसमिट करता है कैरेक्टर को पेरेंट से ऑफ स्प्रिंग में। और क्रोमोसोम पाया जाता है न्यूक्लियस के अंदर। कैसे हुआ जेनेटिक मटेरियल का खोज? क्रोमोसोम न्यूक्लियस के अंदर है और क्रोमोसोम के ऊपर पाया जाता है जीन, और जीन बना होता है genetic material nucleic acid, DNA, RNA का। जेनेटिक मटेरियल डीएनए आरएनए है और इसमें से स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है डीएनए। किस तरह से जेनेटिक मटेरियल की खोज हुई उसको हम लोग देखते देखें। फ्रेडरिक फ्रेडरिक मिस्टर जो साइंटिस्ट थे 1869 में उन्होंने डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल जो है उसके न्यूक्लियस को आइसोलेट किया। क्यों आइसोलेट किया? उसके अंदर क्या कंटेंट है देखने के लिए। डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस में उनको मिला acidic substance, unusual acidic substance मिला जिसको न्यूक्लियन बोलते हैं, जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस था। डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस में इस अनयूजुअल एसिडिक सब्सटेंस को जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस है उसे न्यूक्लिक एसिड कहा गया या न्यूक्लिन भी कहा गया। न्यूक्लिक एसिड जो आइसोलेट किया गया डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस से, एसिडिक सब्सटेंस है जिसमें नाइट नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, और वो प्रोटीन से भी पाया गया अटैच्ड है। कौन सा प्रोटीन से? हिस्टोन एंड प्रोटामिन से, प्रोटामाइन से। इसलिए न्यूक्लिक एसिड जब प्रोटीन से अटैच्ड होता है तो उसको न्यूक्लियोप्रोटीन बोलते हैं। अब न्यूक्लिक एसिड को उस प्रोटीन से सेपरेट करना करने से न्यूक्लिक एसिड अलग हो गया। न्यूक्लिक एसिड दो तरह का है, डीएनए और आरएनए। डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, जिसमें शुगर पाया जाता है डीऑक्सीराइबोज, और आरएनए का पूरा नाम है राइबोज न्यूक्लिक एसिड, जिसमें शुगर है राइबोज। अब हम लोग देख लें न्यूक्लिक एसिड जो न्यूक्लिक एसिड जो न्यूक्लियस डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस से आइसोलेट हुआ था, प्रोटीन से जब उसको सेपरेट किया गया तो देखा गया कि ये न्यूक्लिक एसिड जो है बनता है स्मॉल यूनिट से, उस स्मॉल यूनिट को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। तो डीएनए का भी स्मॉलेस्ट यूनिट है न्यूक्लियोटाइड, आरएनए का भी स्मॉलेस्ट यूनिट है न्यूक्लियोटाइड। अब हम लोग देख लें कि ये क्रोमोजोम किससे बना है। तो पहले क्रोमोजोम क्या है, तो न्यूक्लियस के अंदर में फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग क्रोमेटिन बोलते हैं। ये chromatin during the cell division metaphase stage के समय में थिक होता है, कंडेंस्ड हो जाता है और क्रोमोजोम बनाता है और दो क्रोमेटिड सेंट्रोमियर से अटैच्ड होकर के क्रोमोजोम बनाता है। और क्रोमोजोम के ऊपर में फाइन बीड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको क्रोमोमियर्स कहते हैं। ये क्रोमोमियर्स है और इसी क्रोमोमियर्स के ऊपर जीन पाया जाता है। तो हम लोग देख लेते हैं chemical composition of chromosome. Chromosome बनता है न्यूक्लिक एसिड से, बेसिक हिस्टोन प्रोटीन से, एसिडिक नॉन हिस्टोन प्रोटीन से और मिनरल से। क्रोमोजोम में कौन-कौन न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं, तो डीएनए और आरएनए। डीएनए न्यूक्लिक एसिड में 45% है, आरएनए 5% है। क्रोमोजोम में बेसिक हिस्टोन प्रोटीन भी पाया जाता है। कुछ बेसिक हिस्टोन प्रोटीन है जैसे arginine, lysine, histidine. Acidic non histone protein भी पाया जाता है जैसे ट्रिप्टोफैन, टायरोसिन, लाइसिन, आइसोल्यूसिन और मिनरल भी पाया जाता है क्रोमोजोम के क्रोमोजोम के ऊपर कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन। ये जो क्रोमेटिन है क्रोमोजोम के अंदर, ये फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस पर छोटे-छोटे बिट्स लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस बिट्स को हम लोग न्यूक्लियोसोम कहते हैं। ये न्यूक्लियोसोम जो है क्रोमेटिन का, इसको हम लोग यूनिट भी बोल सकते हैं क्योंकि ईच न्यूक्लियोसोम बीट जो है पहले क्रोमेटिन पे डिस्टेंस में प्लेस रहता है और ईच न्यूक्लियोसोम बीट जो बनता है एट हिस्टोन, हिस्टोन ऑक्टामर से बनता है, एट हिस्टोन प्रोटीन रहता है और ये एट हिस्टोन प्रोटीन को रैप करके 200 बेस पेयर ऑफ डीएनए पाया जाता है। और हिस्टोन ऑक्टामर जो होता है ये पॉजिटिव चार्ज होता है और डीएनए का बेस पेयर 200 बेस पेयर जो डीएनए है ये निगेटिव चार्ज होता है। ये न्यूक्लियोसोम बनाता है और न्यूक्लियोसोम क्रोमोसोम क्रोमेटिन के ऊपर पाया जाता है और क्रोमेटिन का यूनिट को हम लोग न्यूक्लियोसोम कहते हैं। जब सेल डिवीजन शुरू होता है मेटाफेज स्टेज में, जब क्रोमेटिन थिक होकर क्रोमेटिड बनाता है कंडेंस्ड होकर के, तो कैसे कंडेंस्ड होता है, तो ये न्यूक्लियोसोम जो पहले डिस्टेंस में प्लेस्ड था अब एकदम नज़दीक नज़दीक आ जाता है, जिससे क्रोमेटिन थिक हो जाता है और क्रोमोसोम बन जाता है, क्रोमेटिड बनता है और दो क्रोमेटिड एक दूसरे के साथ सेंट्रोमियर से अटैच्ड होकर के क्रोमोसोम बनाता है।
और क्रोमोसोम के ऊपर क्या पाया जाता है? फाइन बीड्स लाइक स्ट्रक्चर, जिसको क्रोमोमियर कहते हैं। क्रोमोमियर पे जीन पाया जाता है और ये जीन बनता है डीएनए का, और डीएनए के किस पार्ट से? नाइट्रोजनस बेसिस से। तो हम लोग देख लें डीएनए क्या है। डीएनए जीन जो है क्रोमोसोम के ऊपर है, जिसको हम लोग यूनिट ऑफ हेरिडिटी कहते हैं। ये हेल्प करता है transmission of character from parent to offspring और जनरेशन आफ्टर जनरेशन। और ये जीन जो है डीएनए का बना होता है। डीएनए के किस पार्ट से बनता है? डीएनए में नाइट्रोजन बेसिस चार होते हैं, चारों सीक्वेंस चारों कंटिन्यूसली अरेंज रहते हैं ए टी जी सी। उसमें से तीन तीन जो नाइट्रोजन बेसिस है एक साथ ट्रिपलेट कोडॉन बनाता है और ये ट्रिपलेट कोडॉन ट्रांसमिट करता है इंफॉर्मेशन को, जेनेटिक इंफॉर्मेशन को, प्रोटीन सिंथेसिस के इंफॉर्मेशन को from DNA to messenger RNA, और मैसेंजर आरएनए उस इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट करता है और प्रोटीन सिंथेसिस करता है। तो डीएनए का पूरा नाम हम लोग पहले भी सीख चुके। डीएनए का पूरा नाम है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। ये एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मटेरियल है और मोस्ट स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है और ये पाया जाता है न्यूक्लियस में क्रोमोसोम के ऊपर और ये जीन के निर्माण में सहायता करता है। ये मोस्ट स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है क्योंकि इसमें म्यूटेशन रेट जो है बहुत स्लो होता है और सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में भी पाया जाता है। डीएनए का पूरा नाम हो गया डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड और इसमें इसका नाम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड क्यों है? क्योंकि इसमें जो शुगर है उसका नाम है डीऑक्सीराइबोज शुगर। यह है डीऑक्सीराइबोज शुगर का स्ट्रक्चर, ये पेंटोज शुगर है। इसमें पांच कार्बन है, one two three four five, और जो सेकेंड प्लेस का कार्बन है वहाँ पर एक ऑक्सीजन नहीं पाया जाता है, लैक ऑफ वन ऑक्सीजन है, इसलिए इसका नाम डीऑक्सीराइबोज शुगर है। अब हम लोग देख लें डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा होता है according to Watson and Crick model. DNA का जब डिस्कवरी नहीं हुआ था उस समय वाटसन एंड क्रिक ने डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा होगा उसके लिए मॉडल दिया था। तो डीएनए का मॉडल वाटसन एंड क्रिक के द्वारा जो दिया गया, इन इसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया 1953 में। और इस मॉडल के अनुसार डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा है, तो डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना हुआ है और दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन एक दूसरे से एंटी पैरेलली रन करते हैं। एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो है फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में जाता है, तो दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में आता है।
इसका मतलब दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन की पोलरिटी अपोजिट है और अगर एक इमेजिनरी एक्सिस को माने बीच में तो दोनों जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में कॉइल्ड फॉर्म में रहता है इमेजिनरी एक्सिस पर। तो हम लोग डीएनए को बोल सकते हैं ये डबल हेलिकली कॉइल्ड स्ट्रक्चर है जिसमें दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन एक दूसरे को अपोजिट डायरेक्शन में इमेजिनरी एक्सिस पर कॉइल कर किए हुए हैं। और अब ये जो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है अपोजिट पोलरिटी वाला, जो एक दूसरे से एंटी पैरेलली रन करते हैं, हर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन, पॉली मतलब होता है मेनी न्यूक्लियोटाइड, तो हर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन किससे बनता है? न्यूक्लियोटाइड से। हर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनता है न्यूक्लियोटाइड से और इसका मतलब पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का यूनिट हो गया न्यूक्लियोटाइड, अर्थात डीएनए का यूनिट क्या हो गया? न्यूक्लियोटाइड, क्योंकि DNA two two polynucleotide chain से बना है और each polynucleotide chain single nucleotide से बना है, इसलिए यूनिट ऑफ डीएनए है न्यूक्लियोटाइड। अब एक एक न्यूक्लियोटाइड किससे बना है, तो यहाँ पर जो एक हेलिक्स है इसके बीच में देख रहे हैं बहुत सारा नाइट्रोजनस बेसिस है, A T G C C G A T. तो ये नाइट्रोजनस बेसिस जो है चेन के ऊपर है और शुगर और फॉस्फेट जो है, शुगर और फॉस्फेट चेन के बाहर है। नाइट्रोजनस बेसिस, शुगर और फॉस्फेट मिलकर के न्यूक्लियोटाइड बनाता है, एक एक न्यूक्लियोटाइड। तो डीएनए में न्यूक्लियोटाइड जो बना हुआ है, जो यूनिट है डीएनए का न्यूक्लियोटाइड, तीन चीज़ से बना है, sugar, nitrogenous base and phosphate. Sugar DNA में जो पाया जाता है डीऑक्सीराइबोज शुगर है, ये एक पेंटोज शुगर है, इसमें फाइव कार्बन है और सेकंड प्लेस पे जो कार्बन रहता है उसमें ऑक्सीजन एब्सेंट रहता है। और इसमें नाइट्रोजनस और शुगर जो है चेन के बाहर है। नाइट्रोजनस बेसिस जो है ये एटीजीसी, ये नाइट्रोजनस बेस चेन के ऊपर पाया जाता है। नाइट्रोजनस बेस डीएनए में दो तरह का है, एक है प्यूरिन और दूसरा है pyrimidine. Purine nitrogenous base DNA में दो तरह का है, एडिनिन स्टैंड इसको कैपिटल लेटर ए से लिखते हैं, गुआनिन जी। पिरिमिडिन दो तरह का है, साइटोसिन एंड थाइमिन। साइटोसिन के लिए सी लिखते हैं, थाइमिन के लिए कैपिटल टी लिखते हैं। इसके अलावा फॉस्फेट आयन है, फॉस्फेट आयन ये नेगेटिवली चार्ज्ड होता है। तो डीऑक्सीराइबोज शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट आयन तीनों मिलकर के एक न्यूक्लियोटाइड बनाते हैं। जैसे इस स्ट्रक्चर में देख रहे हैं, एक नाइट्रोजनस बेस एडिनिन, ये प्यूरिन है, ये सल्फर और फॉस्फेट से अटैच्ड होकर के एक न्यूक्लियोटाइड बनाता है। उसी तरह से गुआनिन, सल्फर और फॉस्फेट ये तीन तीनों भी एक साथ मिलकर के एक न्यूक्लियोटाइड बनाता है। उसी तरह से साइटोसिन, शुगर, फॉस्फेट। अब हम लोग देख रहे हैं कि नाइट्रोजनस बेसिस चार तरह का है और वो चेन पे पाया जाता है और शुगर और फॉस्फेट जो है चेन के बाहर है, वो चेन का स्केलेटल सिस्टम बनाता है। और इसका मतलब है न्यूक्लियोटाइड बनता है शुगर से, फॉस्फेट से, नाइट्रोजनस बेसिस से। अगर न्यूक्लियोटाइड में सिर्फ शुगर है और नाइट्रोजनस बेस है, उसमें फॉस्फेट नहीं है, तो ऐसे न्यूक्लियोटाइड जिसमें फॉस्फेट नहीं है, सिर्फ शुगर और नाइट्रोजनस बेस है, तो उसे न्यूक्लियोटाइड नहीं कहेंगे, उसे हमें न्यूक्लियोसाइड कहेंगे। और न्यूक्लियोसाइड जब फॉस्फेट से अटैच्ड होता है, हो जाता है, तब न्यूक्लियोटाइड बनता है। एक हेलिक्स के बीच की दूरी या पिच ऑफ हेलिक्स जो होता है उसका लेंथ होता है 34 आंगस्ट्रॉन्ग या 34 नैनोमीटर। और एक पिच या हेलिक्स के बीच में 10 नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं। तो अगर पूछा जाए कि दो कंसेक्यूटिव नाइट्रोजनस बेस के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, तो 34 टोटल जो डिस्टेंस है सिंगल हेलिक्स के बीच में और total number of nitrogenous bases 10 हैं, तो डिवाइड कर देने से सिंगल कंसेक्यूटिव बेस के बीच का डिस्टेंस आता है 3.4 आंगस्ट्रॉन्ग। और डायमीटर देखें सिंगल हेलिक्स के बीच का, तो डायमीटर होता है 20 नैनोमीटर। उसके बाद नाइट्रोजनस बेसिस जो चेन पर होते हैं, नाइट्रोजनस बेसिस की क्या विशेषता है? एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का अगर नाइट्रोजनस बेस मालूम है तो दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का नाइट्रोजनस बेस हमको पता चल सकता है, क्योंकि वो कम्प्लीमेंट्री होता है। और हमेशा ये ध्यान में रखना है कि एक प्यूरिन, प्यूरिन दो है एडेनिन और ग्वानिन, पिरिमिडिन दो है साइटोसिन और थाइमिन, हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होता है। तो प्यूरिन अगर एडेनिन है तो वो हमेशा बॉन्ड बनाएगा, थाइमिन के साथ अटैच्ड होगा। और एडेनिन जब थाइमिन से अटैच्ड होता है तो उसके बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। उसी तरह से थाइमिन अगर है एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होगा एडेनिन से, उसके बीच में भी दो हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे। तो हमेशा एक प्यूरिन हमेशा एक पिरिमिडिन के साथ ही अटैच्ड होता है। अगर ग्वानिन प्यूरिन है तो वो अटैच्ड होता है साइटोसिन से, और उन दोनों के बीच में अटैचमेंट जो बॉन्ड है तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। सिमिलरली एक पिरिमिडिन हमेशा अटैच्ड होगा प्यूरिन से, तो अगर साइटोसिन अगर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस होगा ग्वानिन, और उनके बीच में भी तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे। तो जैसे हम लोग का ये हेलिक्स के बीच में टेन नाइट्रोजनस बेसिस है, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का सीक्वेंस है ए, तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होगा टी से, दूसरे पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में टी होगा नाइट्रोजन बेस, और ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड। सिमिलरली अगर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में ग्वानिन है नाइट्रोजन बेस, तो दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में साइटोसिन हो, होगा साइटोसिन होगा और उनके बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। उसी तरह से अगर साइटोसिन है तो दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में ग्वानिन होगा, उनके बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। और इस तरह से एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का नाइट्रोजन बेसिस सीक्वेंस से हम लोग दूसरा नाइट्रोजन दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का नाइट्रोजन बेस सीक्वेंस पता कर सकते हैं।
और नाइट्रोजनस बेसिस प्यूरिन और पिरिमिडिन, प्यूरिन अटैच्ड होता है पिरिमिडिन से और पिरिमिडिन अटैच्ड होता है, एक सिंगल पिरिमिडिन अटैच्ड होता है प्यूरिन से। एडेनिन थाइमिन से, ग्वानिन साइटोसिन से या साइटोसिन ग्वानिन से, थाइमिन एडेनिन से। और एडेनिन और थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन hydrogen bond. Nitrogenous bases chain के ऊपर है और हाइड्रोजन बॉन्ड चेन के अंदर है। ये चेन में दिखाई देता है एक लैडर लाइक अपीयरेंस। अगर अब इसको हम बड़ा करके देखें तो यहाँ पर दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में नाइट्रोजनस बेसिस दिखाई दे रहा है। अगर इस चेन का नाइट्रोजनस बेसिस ये है ए टी जी सी, तो दूसरा चेन का पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का नाइट्रोजनस बेसिस उसका कॉम्प्लीमेंट्री है, अर्थात एडेनिन है तो वो थाइमिन, एडेनिन प्यूरिन है तो वो थाइमिन पिरिमिडिन से बाइंड करेगा और दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा टू। सिमिलरली थाइमिन अगर पिरिमिडिन है तो वो बाइंड करेगा एडेनिन प्यूरिन से विद दो हाइड्रोजन बॉन्ड, और ग्वानिन अगर प्यूरिन है तो वो बाइंड करता है साइटोसिन पिरिमिडिन से और उनके बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। साइटोसिन अगर है पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन पर तो वो बाइंड करेगा प्यूरिन ग्वानिन से, बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड। अगर हमको पता है कि अगर यहाँ पर four pair of nitrogenous bases है तो यहाँ इस चेन पे नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड कितना है। अगर फोर नाइट्रोजनस बेसिस पेयर है, चार जोड़ा नाइट्रोजनस बेसिस है, तो नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड इसमें एट होगा, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड बनाने के लिए नाइट्रोजनस बेसिस हमेशा अटैच होता है शुगर से और फॉस्फेट से, और फॉस्फेट और शुगर जो है चेन के बाहर है और ये नाइट्रोजनस बेसिस चेन के ऊपर है। और एडेनिन और थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, और जो नाइट्रोजनस बेसिस है शुगर से अटैच्ड होता है एक बॉन्ड के द्वारा, उस बॉन्ड को ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड कहते हैं। सिमिलरली फॉस्फेट और फॉस्फेट के बीच में भी जो बॉन्ड होता है उसको फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज कहते हैं। ये टू स्ट्रैंड ऑफ डीएनए है, दोनों एंटी पैरेलली रन करता है, एक फाइव प्राइम से थ्री प्राइम, दूसरा थ्री प्राइम से फाइव प्राइम, और इसमें चार नाइट्रोजनस बेस पेयर है, तो इसमें नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड होगा एट। अब हम लोग देख लें न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड क्या है। Nucleotide sugar phosphate plus nitrogen, nitrogen base plus sugar plus phosphate को हम लोग न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। अगर न्यूक्लियोटाइड से, अगर नाइट्रोजनस बेस सिर्फ शुगर से अटैच्ड होता है तो उसको हम लोग न्यूक्लियोसाइड कहते हैं, और न्यूक्लियोसाइड जब फॉस्फेट से अटैच्ड हो जाता है तो न्यूक्लियोटाइड बनता है। तो कौन से न्यूक्लिक एसिड में हम लोग जानते हैं दो तरह का न्यूक्लिक एसिड है, आरएनए है, डीएनए है। तो कौन से न्यूक्लिक एसिड में कौन सा न्यूक्लियोसाइड फॉर्म है और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म है, क्या कहते हैं उसको। तो प्यूरिन हम लोग जानते हैं दो तरह का होता है, एडेनिन और ग्वानिन। अगर नाइट्रोजनस बेस सिर्फ शुगर के साथ अटैच्ड है तो उसको न्यूक्लियोसाइड कहते हैं। तो न्यूक्लियोसाइड फॉर्म में एडेनिन को बोलते हैं एडिनोसिन, आरएनए में, और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म को बोलते हैं एडिनाइलेट आरएनए में। एडिनिन अगर न्यूक्लियोसाइड फॉर्म में है तो डीएनए में उसका नाम है डीऑक्सी एडिनोसिन न्यूक्लियोसाइड फॉर्म का, और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म का नाम है डीऑक्सी एडिनाइलेट। दूसरा प्यूरिन है ग्वानिन। ग्वानिन आरएनए में ग्वानिन का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म है ग्वानोसिन और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म है ग्वानिलेट। ग्वानिन का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म डीएनए में है डीऑक्सी ग्वानोसिन और उसका न्यूक्लियोटाइड फॉर्म है डीऑक्सी ग्वानिलेट। पिरिमिडिन दो तरह, पिरिमिडिन तीन तरह का है, साइटोसिन, थाइमिन और यूरेसिल। थाइमिन सिर्फ डीएनए में पाया जाता है और आरएनए में थाइमिन नहीं पाया जाता। आरएनए में थाइमिन को रिप्लेस करता है यूरेसिल। तो डीएनए और आरएनए के स्ट्रैंड को हम लोग देख के पहचानेंगे इस नाइट्रोजन बेस के आधार पे। और ये जो पिरिमिडिन नाइट्रोजन बेस है थाइमिन, ये डीएनए को ज़्यादा स्टेबल बनाता है। तो साइटोसिन का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म आरएनए में साइटिडिन है और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म साइटिडिलेट है। साइटोसिन का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म डीएनए में डीऑक्सीसाइटिडिन है और उसका न्यूक्लियोटाइड फॉर्म डीएनए में डीऑक्सीसाइटिडिलेट है। थाइमिन, थाइमिन का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म है थाइमिडिन या डीऑक्सीथाइमिडिन, सिर्फ डीएनए में पाया जाता है न्यूक्लियोसाइड फॉर्म थाइमिन का थाइमिडिन या डीऑक्सीथाइमिडिन, और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म है इसका थाइमिडिलेट या डीऑक्सीथाइमिडिलेट। यूरेसिल का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म है यूरिडिन और इसका न्यूक्लि-, न्यूक्लियोटाइड फॉर्म है यूरिडाइलेट, और ये यूरेसिल आरएनए में पाया जाता है। आरएनए में यूरेसिल का न्यूक्लियोसाइड फॉर्म यूरिडिन और न्यूक्लियोटाइड फॉर्म यूरिडाइलेट। अब हम लोग देख लें इंटर रिलेशनशिप क्या है क्रोमेटिन का, डीएनए का और जीन का। तो हम लोग पहले ही जानते हैं कि क्रोमो न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस में फोर पार्ट हैं। आउटर मेम्ब्रेन को हम लोग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड पोर्शन भरा रहता है जिसको न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं, इसमें फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग क्रोमेटिन कहते हैं, और एक छोटा सा न्यूक्लियस है लिटिल न्यूक्लियस, इसको न्यूक्लियोलस कहते हैं। ये जो फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है क्रोमेटिन, ये आगे चल करके सेल डिवीजन के समय में क्रोमोसोम बनाता है। कैसे बनाता है? तो इस क्रोमेटिन के ऊपर छोटा-छोटा बीट्स, बीट्स लाइक स्ट्रक्चर होता है इस तरह से। इस बीट्स को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोसोम, और हर बीट्स जो है क्रोमेटिन के ऊपर न्यूक्लियोसोम का, ये बनता है हिस्टोन ऑक्टामर से। चार हिस्टोन प्रोटीन है, बेसिक हिस्टोन प्रोटीन, जो अटैच्ड होता है 200 बेस पेयर ऑफ डीएनए से और एक एक न्यूक्लियोसोम बनाता है।
क्रोमेटिन पर स्टार्टिंग में ये न्यूक्लियोसोम बीट्स जो हैं दूर दूर पाए जाते हैं, किंतु मेटाफेज के समय में जब क्रोमेटिन कंडेंस्ड होता है, थिक होता है, तो उस समय में न्यूक्लियोसोम बीट्स जो हैं दूर दूर थे नज़दीक आ जाते हैं, जिससे क्रोमेटिन थिक होकर के क्रोमेटिड बनाता है और दो क्रोमेटिड जो है आपस में सेंट्रोमियर से जुड़ जाते हैं और बाद में क्रोमोसोम का निर्माण करते हैं। और इस क्रोमोसोम पे फाइन ग्रेनुलर पार्टिकल होता है जिसको क्रोमोमियर्स कहते हैं और इस क्रोमोमियर्स पे जीन पाया जाता है और ये जीन बनता है डीएनए से। और हिस्टोन ऑक्टामर में, हिस्टोन ऑक्टामर और न्यूक्लियोसोम में जो हिस्टोन ऑक्टामर है वो हमेशा पॉजिटिवली चार्ज होता है। 200 बेस पर डीएनए उससे उसके उसके ऊपर रैप करता है, वो निगेटिवली चार्ज होता है। अब हम लोग देख लें क्रोमेटिन क्या है। तो अभी हम लोग देखें न्यूक्लियस के अंदर फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग क्रोमेटिन कहते हैं, जो बनता है फाइन बीड्स लाइक स्ट्रक्चर जिसको न्यूक्लियोसोम कहते हैं। और ईच बीड्स न्यूक्लियोसोम का बनता है हिस्टोन ऑक्टामर से जो पॉजिटिवली चार्ज होता है, उसको रैप करके 200 बेस पे डीएनए होता है जो निगेटिवली चार्ज होता है। और ये क्रोमेटिन जो है सेल डिवीजन के मेटाफेज स्टेज में कंडेंस्ड होता है, इसका न्यूक्लियोसोम बीट्स पास पास आ जाता है, थिक हो जाता है, क्रोमेटिड बनता है। फिर दो क्रोमेटिड सेंट्रोमियर से जुड़ करके क्रोमोसोम बनाता है। क्रोमोसोम के ऊपर जीन पाया जाता है और जीन बनता है डीएनए का, क्योंकि न्यूक्लियोसोम में डीएनए है। और नाइट्रोजनस बेसिस जो है तीन ठो, नाइट्रोजनस बेसिस चार हैं और चारों चेन के ऊपर पाया जाता है डीएनए में। यही जीन का कंस्ट्रक्शन करता है। चार नाइट्रोजनस बेसिस हैं रैंडम सिम और चारों ही अरेंज रहते हैं फ्रिक्वेंटली, और उसमें से तीन तीन मिल करके ट्रिपलेट कोडॉन बनाता है जिसमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन रहता है प्रोटीन सिंथेसिस का, जो मैसेंजर आरएनए में आता है ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा, फिर वो ट्रांसलेट होता है और प्रोटीन सिंथेसिस होता है। और ये तीन तीन नाइट्रोजनस बेसिस आपस में मिल करके ट्रिपलेट बनाते हैं जिसको हम लोग ट्रिपलेट कोडॉन भी बोलते हैं, और ये चेन के ऊपर पाया जाता है। अब हम लोग देख लें क्रोमेटिन कितना तरह का है। क्रोमेटिन दो तरह का होता है, एक है यूक्रोमेटिन और दूसरा है हेट्रोक्रोमेटिन। यूक्रोमेटिन किसको बोलेंगे? तो क्रोमोसोम में न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमेटिन बहुत लूजली पैक्ड होता है और जिस जो जब कलर स्टेन डालते हैं तो वो बहुत लाइट स्टेन लेता है, उसको हम लोग यूक्रोमेटिन कहते हैं। और यूक्रोमेटिन जो है क्रोमेटिन का पार्ट वो ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव होता है, मतलब हेरिडिटी में या ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर में हेल्प पार्टिसिपेट करता है। और हेट्रोक्रोमेटिन क्या है? तो क्रोमेटिन का वह पार्ट जो न्यूक्लियस में क्लोजली पैक्ड रहता है, इसका ये डार्क स्टेन लेता है, इसको हम लोग हेट्रोक्रोमेटिन बोलते हैं। और ये ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव नहीं है, ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव है, ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अब हम लोग इतना जान गए कि डीएनए आरएनए दोनों ही जेनेटिक मटेरियल है, किंतु इन दोनों में से स्टेबल जेनेटिक मटेरियल हम लोग सिर्फ डीएनए को कहते हैं आरएनए की अपेक्षा। क्यों क्यों कहते हैं? आरएनए लेस, अब DNA more stable genetic material है आरएनए के कंपैरिजन में। डीएनए क्यों है? तो जो भी कुछ वायरसेस है जिसमें आरएनए जेनेटिक मटेरियल है, जैसे टीएम वायरस, क्यूबी बैक्टीरियोफेज वायरस, क्यों और किंतु हम आरएनए को स्टेबल जेनेटिक मटेरियल नहीं कह सकते हैं क्योंकि आरएनए का म्यूटेशन रेट बहुत ज़्यादा हाई होता है। सो आरएनए वायरस का लाइफ जो होता है बहुत कम समय का होता है, इसलिए आरएनए को हम लोग स्टेबल जेनेटिक मटेरियल नहीं कहते हैं। और दूसरा कारण है कि आरएनए में पिरिमिडिन थाइमिन नहीं पाया जाता है, उसके जगह यूरेसिल पाया जाता है, इसलिए RNA less stable genetic material है। अब हम किस कौन से क्राइटेरिया के बेसिस पे बोल सकते हैं कि DNA most stable genetic material है? तो जो भी मोस्ट स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है उसका कुछ क्राइटेरिया होना चाहिए। पहला क्राइटेरिया एबल टू रेप्लिकेट, मतलब वो अपना कॉपी बना सकता है और उस मटेरियल को, जेनेटिक मटेरियल को केमिकली और स्ट्रक्चरली भी स्टेबल होना है। और डीएनए स्टेबल है क्यों है comparison in comparison to the RNA? Because इसमें थाइमिन नाइट्रोजनस बेस है, थाइमिन पिरिमिडिन नाइट्रोजनस बेस है और इसमें पाया जाता है। और जो स्टेबल जेनेटिक मटेरियल होता है उसका म्यूटेशन रेट स्लो होना चाहिए और स्लो म्यूटेशन रेट जो इवोल्यूशन के लिए ज़रूरी है। और चौथा क्राइटेरिया है स्टेबल जेनेटिक मटेरियल का, it should able to express themselves as a Mendelian factor, या ये जीन का निर्माण कर सकता है। अब हम लोग देख लें फंक्शन ऑफ डीएनए। डीएनए का क्या काम है? ये स्टोर करता है जेनेटिक मटेरियल को, ये डीएनए से डीएनए बनाता है या मैसेंजर आरएनए भी बनाता है। डीएनए में ट्रिपलेट कोडॉन है, नाइट्रोजनस बेसिस से बना हुआ है, तीन तीन नाइट्रोजनस बेसिस मिलकर ट्रिपलेट कोडॉन बोल बनाते हैं, जिसमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन रहता है प्रोटीन सिंथेसिस का, जो मैसेंजर आरएनए में आता है बाय ट्रांसक्रिप्शन और फिर वो ट्रांसलेट होता है तो प्रोटीन सिंथेसिस होता है। अब आरएनए का फंक्शन क्या है? ये ट्रांस जेनेटिक इन्फॉर्मेशन के ट्रांसमिशन में भाग लेता है और साथ में प्रोटीन सिंथेसिस भी करता है।
अब हमको कुछ एक्सपेरिमेंट के द्वारा समझना है कि डीएनए ही स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है कैसे। तो इसके लिए दो एक्सपेरिमेंट किए थे समय समय पे साइंटिस्ट ने। पहला है ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट और इसको करने वाले साइंटिस्ट थे ग्रिफिथ। उन्होंने 1928 में ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्रूव किया था कि डीएनए ही मोस्ट स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है। और दूसरा एक्सपेरिमेंट है डीएनए स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है, उस एक्सपेरिमेंट का नाम है ट्रांसडक्शन और ये एक्सपेरिमेंट किए थे हर्से एंड चेस 1952 में। पहले हम लोग देख लें transformation experiment done by Griffith. Transformation experiment में क्या है, क्या प्रूफ करना चाह रहे हैं कि डीएनए स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है। ट्रांसफॉर्मेशन वो प्रोसेस है जिसके द्वारा हम बैक्टीरिया का एक स्ट्रेन को दूसरे स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया में चेंज कर सकते हैं by transmission of only genetic material that is the DNA. अगर उस बैक्टीरिया का डीएनए निकाल करके दूसरे बैक्टीरिया में दे दें तो दूसरा बैक्टीरिया ऑलमोस्ट पहले बैक्टीरिया जैसा हो जाता है, यानी वो बैक-, दूसरा बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्म हो जाता है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांस-, ट्रांसफॉर्मेशन। और उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्रूव किया कि डीएनए एक जेनेटिक मटेरियल है जिसके द्वारा उन्होंने avirulent strain of bacteria streptococcus का जो एविरुलेंट स्ट्रेन था जिसको डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं था, उसमें विरुलेंट स्ट्रेन का डीएनए डाल के उसको विरुलेंट स्ट्रेन में ट्रांसफॉर्म कर दिया था। कैसे किए थे तो इसके प्रोसेस को हम लोग समझते हैं। इसमें एक्सपेरिमेंटल मटेरियल, मटेरियल के लिए जो बैक्टीरिया लिया गया था उसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया जिसके कारण न्यूमोनिया होता है, इस बैक्टीरिया का दो स्ट्रेन है, एक है एस स्ट्रेन और दूसरा है आर स्ट्रेन। एस स्ट्रेन किसको बोलते हैं तो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का वह स्ट्रेन जिसका आउटर कवरिंग जो होता है स्मूथ होता है, इसलिए इसको एस स्ट्रेन नाम दिया गया है। और ये स्ट्रेन एस स्ट्रेन जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का है ये विरुलेंट होता है। विरुलेंट इन द सेंस इसमें डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है और ये किसी भी होस्ट में जा करके निमोनिया डिजीज़ को प्रोड्यूस कर सकता है। और दूसरा है R strain of, uh, streptococcus pneumonia, pneumoniae bacteria. R strain इसका नाम क्या है, क्यों पड़ा, तो आर स्ट्रेन वाला स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का आउटर कवरिंग जो होता है रफ होता है, इसलिए इसका नाम है आर स्ट्रेन। और ये एविरुलेंट स्ट्रेन होता है, मतलब इसमें डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं होता, ये होस्ट में डिजीज निमोनिया प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। तो वो एक्सपेरिमेंट कैसे किए ग्रिफिथ, उन्होंने सबसे पहले केस वन में क्या किया, एस स्ट्रेन स्ट्रेप्टोकोकस का एस स्ट्रेन बैक्टीरिया जो जिसका आउटर आउटर कवरिंग जो था स्मूथ था और वो विरुलेंट स्ट्रेन था जो डिजीज प्रोड्यूस कर सकता है होस्ट में निमोनिया, तो उन्होंने एस स्ट्रेन के स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया को जो विरुलेंट स्ट्रेन था उसको माइस में इंजेक्ट किया और उसका रिजल्ट देखा, माइस यानी चूहा मर गया। केस टू में उन्होंने क्या किया, अब उन्होंने स्ट्रेप्टोकोकस का दूसरा वेरिएंट are strain लिया जिसका आउटर कवरिंग रफ था और वो एविरुलेंट था, उसमें डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं थी। फिर उसको माइस में इंजेक्ट किया तो देखा कि माइस जिंदा है। फिर ग्रिफ्थ क्या किए, वो एस स्ट्रेन का जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया था जिसमें डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी था, जो विरुलेंट था, उसको हीट किल कर दिए। हीट किल करना मतलब उसके डीएनए को वीकेन कर देना, उसका डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी को ख़त्म कर देना, और इस तरह से उसका डीएनए एस स्ट्रेन का स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का डीएनए को वीकेन करके हीट किल करके उसको फिर माइस में इंजेक्ट किए, क्योंकि उसका डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी कम हो चुका था। तो केस, केस थ्री में उन्होंने एस स्ट्रेन का जो heat kill, heat killed streptococcus bacteria था, हीट किल करने से वो बैक्टीरिया विरुलेंट फॉर्म से एविरुलेंट फॉर्म में चेंज हो गया। अब उसको माइस में इंजेक्ट किया गया तो देखा माइस जिंदा है, अलाइव है। अब वो क्या किए, फिर एस स्ट्रेन जो हीट किल था, जो विरुलेंट से विरुलेंट फॉर्म में चेंज हो गया था, क्योंकि इसका डीएनए वीकेन हो गया था, डीएनए में डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं के बराबर थी। अब उस बैक्टीरिया को आर स्ट्रेन बैक्टीरिया के स्ट्रेप्टोकोकस स्ट्रेप्टोकोकस का दूसरा स्ट्रेन आर स्ट्रेन के साथ जो एविरुलेंट था उसके साथ मिला करके, दोनों को मिला करके माइस में इंजेक्ट किया तो रिजल्ट देखा गया माइस मर गया। क्यों मरा, माइस के मरने का कारण क्या हो गया? तो एस स्ट्रेन का बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया जिसका हीट किल करके जिसका डीएनए को ऑलरेडी वीकेन किया गया था, उसका डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी कम किया गया था, उसको जब आर स्ट्रेन बैक्टीरिया के साथ जो एविरुलेंट था जिसमें डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं था, मिला के देने के बाद भी दोनों ही एविरुलेंट हो गया था। एक हीट किल, हीट किल करने के कारण एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन तो एविरुलेंट था ही, किंतु जब दोनों को मिला के दिया गया तो माइस को मरना नहीं चाहिए था, माइस मरा। मरने का कारण क्या था? तो एस स्ट्रेन का बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्म हो गया, आर स्ट्रेन का जो बैक्टीरिया है ये second strain of bacteria avirulent form, ये ट्रांसफॉर्म हो गया एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया में। कैसे? तो एस स्ट्रेन का बैक्टीरिया का डीएनए हीट किल था, वीक था, डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी नहीं था, मगर इसका जब DNA R strain of bacteria में चला गया तो आर स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया विरुलेंट हो गया एस स्ट्रेन का डीएनए को रिसीव करके, और ये चेंज हो गया R strain of streptococcus transform हो गया S strain of streptococcus bacteria में, विरुलेंट फॉर्म में हो गया और माइस में वो डिजीज प्रोड्यूस करने लगा न्यूमोनिया, और जिसके कारण माइस मर गया। तो यहाँ पर हम एक स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया को दूसरे स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया में चेंज कर दिए, आर स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया को एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया में चेंज कर दिए simply by transferring the genetic material DNA जो हिट किल था एस स्ट्रेन का आर स्ट्रेन में, और वहाँ जा कर के वो विरुलेंट हो गया और डिजीज प्रोड्यूस करने लगा। दूसरा एक्सपेरिमेंट था ट्रांसडक्शन, जिसको किए थे हर्से एंड चेस ने 1952 में, और उन्होंने अपने इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा भी प्रूव किया डीएनए जेनेटिक मटेरियल है। ट्रांसडक्शन में क्या करना है, यहाँ पर होस्ट सेल जो बैक्टीरिया है ई कोलाई, उसके अंदर ट्रांसफ़र करना है genetic material. Transfer genetic material कैसे करेंगे, जब with the help of vector करते हैं, वेक्टर वायरस लाइक बैक्टीरियोफेज, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांसडक्शन। ट्रांसडक्शन के लिए उन्होंने कैसे एक्सपेरिमेंट किया, तो जो भी वायरस है, बैक्टीरिया जो है, जैसे ई कोलाई ये बैक्टीरिया है, ये होस्ट बैक्टीरिया है, और बैक्टीरियोफेज जो वायरस है ये यूज़फुल वायरस है और ये बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। यूज़फुल मतलब इसको बैक्टीरियोफेज बोलते हैं, फेज मतलब ईटर, ये बैक्टीरिया को नष्ट करता है, मार डालता है। तो इसका जो ये टेल फाइबर है इससे वो अटैच होता है, इसका पूरा बॉडी बनता है प्रोटीन से, और इसके अंदर एक ही न्यूक्लिक एसिड है डीएनए, और ये बैक्टीरिया के अंदर भी अपना डीएनए है। तो बैक्टीरियोफेज कैसे इन्फेक्ट इन्फेक्ट करता है इकोलाई सेल को और कैसे ट्रांसफ़र करता है जेनेटिक मटेरियल को, यहाँ पर ये बैक्टीरियोफेज वायरस जो है ये वेक्टर का काम करता है, क्योंकि ये ट्रांसफ़र करेगा डीएनए को बैक्टीरिया के होस्ट में। तो सबसे पहले ई कोलाई बैक्टीरिया अपने आप को अटैच करता है अपना टेल फाइबर से बैक्टीरियल सेल वॉल के द्वारा, फिर वहाँ पर वो होल क्रिएट करता है। यहाँ से टेल फाइबर से लाइसोजाइम एंजाइम सिक्रेट करता है, जिससे बैक्टीरियल सेल वॉल पे होल होता है, और ये फिर अपना टेल को कॉन्ट्रैक्ट करता है, इसका हेड एकदम अटैच्ड हो जाता है, बॉडी बाहर रह जाता है, और वो अपना जेनेटिक मटेरियल जो डीएनए है उसको इंसर्ट कर देता है bacteria, host bacteria E coli के अंदर। और ई कोलाई का अपना डीएनए है वो ये वेक्टर से जो डीएनए मिला उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है, और इसका भी डीएनए मल्टीप्लाई होता है, इस इसके भी डीएनए बैक्टीरिया का जो अपना डीएनए है उसके साथ बैक्टीरियोफेज का डीएनए भी रैपिडली मल्टीप्लाई करता है, कॉपी करता है, और उसके चारों तरफ फिर प्रोटीन कवरिंग बन जाता है, और इस तरह से ई कोलाई के अंदर बहुत सारा बैक्टीरिया बैक्टीरियोफेज वायरस बन जाता है। और बहुत जब मैच्योर होता है तो ई कोलाई बैक्टीरिया को, होस्ट बैक्टीरिया को रैप्चर करके बाहर निकल जाता है।
तो उनको पता करना था कि जो ई कोलाई बैक्टीरिया नष्ट हो गया, होस्ट बैक्टीरिया, उसको नष्ट करने का या उस, उसको नष्ट करने का नष्ट कैसे हुआ, ये बैक्टीरियोफेज वायरस का प्रोटीन कोट से नष्ट हुआ या उसके डीएनए से। इसके लिए उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया। तो उन्होंने कुछ बैक्टीरियोफेज को ग्रो किया रेडियो लेबल्ड सल्फर में, और जब बैक्टीरियोफेज वायरस को रेडियो लेबल्ड सल्फर में ग्रो किया तो देखा कि इस वायरस में प्रोटीन जो प्रोटीन कोट है आउटर कवरिंग, ये लेबल्ड हुआ, इसमें प्रोटीन जो है आउटर कवरिंग वो रेडियो लेबल्ड हुआ है सल्फर से। और उन्होंने कुछ बैक्टीरियोफेज वायरस को ग्रो किया रेडियो लेबल्ड फास्फोरस में, तो इसका देखा गया कि इस वायरस में डीएनए रेडियो लेबल्ड हुआ फास्फोरस से। सल्फर से प्रोटीन कोट लेबल्ड हुआ, कुछ बैक्टीरिया को रेडियो लेबल किए सल्फर से, तो सल्फर से लेवल रेडियो लेबल करने के बाद उसका उस बैक्टीरियोफेज में प्रोटीन जो आउटर कोट था वो रेडियो लेबल्ड हो गया सल्फर से, और कुछ बैक्टीरियोफेज को रेडियो लेबल किए फास्फोरस मीडियम में ग्रो करके, तो उस, उस बैक्टीरियोफेज में डीएनए रेडियो लेबल्ड हुआ फास्फोरस से। अब ये जो सल्फर लेबल्ड बैक्टीरियोफेज है और फास्फोरस लेबल्ड बैक्टीरियोफेज है, उसको अलाउ किए होस्ट सेल ई कोलाई को इन्फेक्ट करने के लिए, इन्फेक्ट करने के लिए। अब क्या हुआ, इन्फेक्शन प्रोसीड हुआ, इन्फेक्शन हुआ। इन्फेक्शन होने के बाद वायरस का जो प्रोटीन कोट रहता है वो बाहर रह जाता है। तो अब वायरस का प्रोटीन कोट को इन्फेक्शन के बाद बाहर निकालना है, बैक्टीरिया से अलग करना है। तो अलग करने का प्रोसेस जो होता है वो होता है एजिटेटिंग। उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एजिटेटिंग। यहाँ पर वायरस का इन्फेक्शन के बाद वायरस का जो प्रोटीन कोट है वो दोनों केस में देख रहे हैं, फास्फोरस लेवल, सल्फर लेवल में भी, फास्फोरस लेवल में भी प्रोटीन कोट बाहर रह जाता है। अब इस वायरस के प्रोटीन कोट को सेपरेट करना है बैक्टीरिया से, और उस सेपरेट करते हैं by agitating them in blender. इसलिए इस तकनीक को हम लोग बोलते हैं ब्लेंडिंग। और इससे वायरल प्रोटीन कोट जो होता है निकल जाता है। अब बैक्टीरिया के अंदर के वायरस पार्टिकल को सेपरेट करना है थर्ड स्टेप में। इसको हम लोग करते हैं बाय स्पिनिंग, घुमाते हैं बहुत तेज़ी से सेंट्रीफ्यूगल मशीन में। तो क्या देखा गया, जो सल्फर लेवल बैक्टीरिया था उसके सुपरनेटेंट में हमको दिखाई दिया रेडियो लेबल्ड प्रोटीन कोट। इसका मतलब इसमें डीएनए जो था रेडियो लेबल्ड नहीं था, इसलिए ये होस्ट बैक्टीरिया तो जो था इन्फेक्टेड नहीं हुआ, क्योंकि इसमें डीएनए इन्फेक्टेड नहीं था और प्रोटीन कोट बाहर ही रह गया था। तो इससे पता चलता है कि प्रोटीन इन्फेक्टिव पार्टिकल नहीं है। जब डीएनए अगर इन्फेक्टेड रहता, इन्फेक्टिव पार्टिकल रहता, वो घुसता तो बैक्टीरिया इन्फेक्ट हो सकता था। नेक्स्ट केस में क्या देखा गया, आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन एंड स्पिनिंग, इसमें देखा गया कि बैक्टीरिया में अपना डीएनए के अलावा जो इसके, इसके भी सुपरनेटेंट में जो वायरस का प्रोटीन कोट आया था वो रेडियो लेबल नहीं था। इसका मतलब यहाँ पर प्रोटीन कोट, अ, जो डिजीज प्रोड्यूसिंग मटेरियल नहीं है। उसके बाद स्पिनिंग के बाद, सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद जब वायरस पार्टिकल को देखा गया तो वायरस पार्टिकल जो था होस्ट सेल बैक्टीरिया के अंदर वो रेडियो लेबल्ड फास्फोरस था, और इस केस में फास्फोरस लेबल्ड बैक्टीरियोफेज के द्वारा फॉस्फोरस लेबल्ड डीएनए जो था बैक्टीरियोफेज का, इसके द्वारा ई कोलाई बैक्टीरिया इन्फेक्ट हुआ। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है। अब हम लोग देख लें डीएनए और आरएनए में क्या डिफरेंस है। तो डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना है, दोनों एंटी पैरेलली रन करता है, एक फाइव प्राइम से थ्री प्राइम, दूसरा थ्री प्राइम से फाइव प्राइम, और इमेजिनरी एक्सिस पर दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे से कॉइल्ड फॉर्म में रहते हैं। तो इसलिए हम लोग डीएनए को डबल हेलिकली कॉइल्ड स्ट्रक्चर कहते हैं और आरएनए को हम लोग सिंगल हेलिकल कॉइल्ड स्ट्रक्चर कहते हैं। डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, इसमें सिंगल पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है। डीएनए पाया जाता है न्यूक्लियस में भी, क्लोरोप्लास्ट में भी, माइटोकॉन्ड्रिया में भी, ये साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। डीएनए में चार नाइट्रोजनस बेसिस हैं, दो प्यूरिन है एडेनिन एंड ग्वानिन, दो पिरिमिडिन है साइटोसिन एंड थाइमिन। उसी तरह से आरएनए में भी चार नाइट्रोजनस बेसिस है, प्यूरिन डीएनए की तरह एडेनिन और ग्वानिन दोनों सेम है। पिरिमिडिन जो है डीएनए से एक पिरिमिडिन बेस अलग होता है, थाइमिन को रिप्लेस करता है आरएनए में यूरेसिल। इसके अलावा साइटोसिन डीएनए में भी है और आरएनए में भी है, और यूरेसिल जो है आरएनए में पाया जाता है और थाइमिन डीएनए में पाया जाता है। डीएनए ऑल सेलुलर एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। डीएनए से डीएनए बनता है, डीएनए से मैसेंजर आरएनए बनता है और आरएनए प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। अब हम लोग थोड़ा देख लें आरएनए वर्ल्ड क्या है। आरएनए का पूरा नाम है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। राइबोज, इसमें जो शुगर है उसका नाम है राइबोज, इसलिए इसका नाम है आरएनए।
ये फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल है। इसको फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल क्यों कहते हैं? तो ये एसेंशियल है सभी लाइफ प्रोसेस के लिए। कौन कौन सा लाइफ प्रोसेस के लिए? तो जैसे मेटाबॉलिज्म है, ट्रांसलेशन मतलब मैसेंजर आरएनए में जो डीएनए का इंफॉर्मेशन है, कोडेड इंफॉर्मेशन प्रोटीन सिंथेसिस का मैसेंजर आरएनए में आता है ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा, फिर मैसेंजर आरएनए उसको ट्रांसलेट करता है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए और स्प्लाइसिंग में हेल्प करता है। आरएनए जो है जेनेटिक मटेरियल के हाँ के जैसा भी काम करता है, कैटालिस्ट के हिसाब से भी काम करता है और आरएनए एंजाइम के हिसाब से भी काम करता है, इसलिए आरएनए को राइबोजाइम भी कहते हैं। ये स्टेबल जेनेटिक मटेरियल नहीं है क्योंकि ये बहुत ही हाईली रिएक्टिव है, इसमें म्यूटेशन रेट भी बहुत फास्ट है और ये स्ट्रक्चरली भी मोर स्टेबल नहीं है क्योंकि इसमें यूरेसिल नाइट्रोजन बेस पाया जाता है और आरएनए बनता है डीएनए से। अब स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए कैसे है? तो ये सिंगल सिंगल पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बनता है। इसका भी यूनिट को हम लोग न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। इसका भी न्यूक्लियोटाइड बनता है शुगर से, नाइट्रोजनस बेस से, फॉस्फेट से। इसमें शुगर दो तरह, शुगर जो है राइबोज है, नाइट्रोजनस बेस दो तरह का है, purine and pyrimidine. Like DNA purine दोनों एक ही जैसा है, एडेनिन और ग्वानिन। और पिरिमिडिन जो है डीएनए की तरह साइटोसिन है और इसमें थाइमिन की जगह यूरेसिल पिरिमिडिन है। तो फोर नाइट्रोजनस बेस इसमें है डीएनए की तरह, बस पिरिमिडिन थाइमिन जो है इसमें नहीं पाया जाता। डीएनए डीएनए में जो थाइमिन पिरिमिडिन है वो एब्सेंट है और उसकी जगह आरएनए में यूरासिल पाया जाता है। कुछ कुछ आरएनए का नाम और उसका फंक्शन, मैसेंजर आरएनए इसको स्मॉल एम आरएनए से लिखते हैं। ये ट्रांसलेशन में भाग लेता है यानी प्रोटीन सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करता है। राइबोसोमल आरएनए ये भी ट्रांसलेशन में भाग लेता है, प्रोटीन सिंथेसिस में भाग लेता है, कैटालाइटिक एक्टिविटी भी है। ट्रांसफर आरएनए ट्रांसलेशन में पार्टिसिपेट करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। एच एन आर एन ए यानी हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए, डीएनए से जब मैसेंजर आरएनए फॉर्म होता है फर्स्ट तो उसको हम लोग हेट्रोजीनस आरएनए कहते हैं क्योंकि इसमें एक्सॉन इंट्रॉन सीक्वेंस रहता है, coding non coding sequence mix रहता है। एस सी आर एन ए या small cytoplasmic RNA, signal recognition particle भी इसको बोलते हैं। ट्रांसफर आरएनए प्रोसेसिंग में पार्टिसिपेट करता है। S N R N A small nuclear RNA messenger RNA processing में हेल्प करता है और पॉली ए एडिशन में पार्टिसिपेट करता है, कैटालाइटिक एक्टिविटी दिखाता है। S N O R N A small nucleolar R N A ये भी प्रोसेसिंग, मैचुरेशन और मिथाइलेशन में भाग लेता है। रेगुलेटरी आरएनए जैसे S I R N A, M I R N A regulation of transcription and translation में भाग लेता है। अब हम लोग देख लें डीएनए से डीएनए का कॉपी बन रहा है। डीएनए में ऊपर में नाइट्रोजनस बेसिस सीक्वेंस है, चार ही नाइट्रोजन बेस है और वो सब फिर रिपीटेड फॉर्म में अरेंज रहता है डीएनए के ऊपर, A T G C, A T G C, A T G C. इसमें से तीन तीन नाइट्रोजन बेस सीक्वेंस जो है ट्रिपलेट कोडॉन बनाता है डीएनए के ऊपर। इसमें coded coded genetic coded form में जेनेटिक इंफॉर्मेशन रहता है प्रोटीन सिंथेसिस का, और वो coded information, coded genetic information जो है तीन तीन तो कोड नाइट्रोजनस बेसिस कोड बनाता है जिसको ट्रिपलेट कोडॉन कहते हैं, जिसमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन है कोडेड फॉर्म में प्रोटीन सिंथेसिस का। और ये ट्रांसफ़र होता है मैसेंजर आरएनए में बाय ट्रांसक्रिप्शन। तो डीएनए से मैसेंजर आरएनए भी बनता है, डीएनए से डीएनए भी बनता है। अगर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का सीक्वेंस मालूम है तो डीएनए से दूसरा अगर पॉलीन्यूक्लियो दूसरा डीएनए बनता है, template DNA, new strand of DNA, तो उसका पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो है पहले वाला का कम्प्लीमेंट्री होता है। जैसे ए है तो टी, टी है तो ए, जी है तो सी, सी है तो जी, ए है तो टी, इस तरह से कॉम्प्लीमेंट्री बेस रहता है और नया डीएनए सिंथेसिस होता है। और coded information, genetic information protein synthesis का ट्रा-, ट्रांसक्राइब होता है तो मैसेंजर आरएनए बनता है। और इसी सीक्वेंस से अगर मैसेंजर आरएनए बनता है तो सिर्फ ये ध्यान रखना है कि मैसेंजर आरएनए में थाइमिन बेस नहीं है, यूरेसिल बेस है। तो एडेनिन जब भी पेयर करेगा वहाँ थाइमिन नहीं लिखना है, वहाँ पे यूरेसिल लिखना है। In case of DNA T thymine लिखेंगे, किंतु आरएनए में यू लिखेंगे। तो ए है तो यू, टी है तो ए, ग्वानिन है तो साइटोसिन, साइटोसिन है तो ग्वानिन, फिर एडेनिन है तो यहाँ पर यूरेसिल। इस तरह से कोडेड इंफॉर्मेशन प्रोटीन सिंथेसिस का मैसेंजर आरएनए में आ जाता है। फिर मैसेंजर आरएनए उसको ट्रांसलेट करके प्रोटीन सिंथेसिस करता है। मैसेंजर आरएनए और ट्रांसफर आरएनए में क्या डिफरेंस है? तो मैसेंजर आरएनए जो है डीएनए में कोडेड फॉर्म में जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन था प्रोटीन सिंथेसिस का उसको लाता है न्यूक्लियस से राइबोसोम में प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। ट्रांसफर आरएनए क्या करता है, ये स्पेसिफिक अमाइनो एसिड, 21 अमाइनो एसिड है तो अलग-अलग ट्रांसफर आरएनए अलग-अलग अमाइनो एसिड को लेके आता है राइबोसोम में प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। और कैसे लाता है, तो ट्रांसफर आरएनए में नीचे एंटीकोडॉन रहता है। एंटीकोडॉन को ट्रांसफर आरएनए भी कोडिंग सीक्वेंस होता है जिसको एंटीकोडॉन कहते हैं। वो अपने एंटीकोडॉन से मैसेंजर आरएनए में जो कोडॉन है उसको रीड करता है और रीड करके उसी अमाइनो एसिड को लेकर के राइबोसोम में आता है और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। मैसेंजर आरएनए एक लीनियर स्ट्रक्चर है, एक सीधा लाइन है इस तरह से। तो ट्रांसफर आरएनए जो है इस क्लोवर लीफ लाइक स्ट्रक्चर है। इसमें कोडॉन रहता है जो कोड करता है synthesis of amino acid for protein, that is translation में हेल्प करता है। और इसमें एंटीकोडॉन होता है जो जिसका बेस सीक्वेंस जो होता है मैसेंजर आरएनए का कोडिंग कोडॉन से कॉम्प्लीमेंट्री होता है।
और अपने एंटीकोडॉन से वो मैसेंजर आरएनए के कोडॉन को रीड करता है और स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को कैरी करता है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। सेंट्रल डॉगमा क्या है? तो कॉन्सेप्ट ऑफ सेंट्रल डॉगमा कौन दिए थे? फ्रांसिस क्रिक ने। इस कॉन्सेप्ट में क्या कहा गया कि डीएनए में जो भी कोडेड इंफॉर्मेशन, कोडेड फॉर्म में जेनेटिक इंफॉर्मेशन है प्रोटीन सिंथेसिस का, वो यूनिडायरेक्शनली फ्लो होता है और प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। जैसे डीएनए में कोडेड फॉर्म में जेनेटिक इंफॉर्मेशन है प्रोटीन सिंथेसिस का, तो वो इंफॉर्मेशन मैसेंजर आरएनए में जाता है by the process of transcription. फिर मैसेंजर आरएनए उस कोडेड इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट करके सीक्वेंस ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन बनाता है और प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। और क्रिक ने बताया कि ये इंफॉर्मेशन जो है डीएनए में हमेशा यूनिडायरेक्शनली फ्लो करता है और डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। और फेनोटाइपिक लिविंग लिविंग ऑर्गेनिज्म में फेनोटाइपिक कैरेक्टर को भी, फेनोटाइपिक कैरेक्टर के एक्सप्रेशन में भी हेल्प करता है, प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। किंतु बाद में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया सेंट्रल डॉगमा के कॉन्सेप्ट में, जब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम डिस्कवर हुआ इन, इन रेट्रोवायरस। ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम क्या करता है, रेट्रोवायरस में आरएनए को डीएनए में ट्रांसफॉर्म करता है। मतलब आरएनए का इंफॉर्मेशन पहले डीएनए में आता है, फिर डीएनए से वो इंफॉर्मेशन आरएनए में, आरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस होता है। यहाँ पर इसके कारण रिवर्स फ्लो होता है इंफॉर्मेशन का, पहले आरएनए से डीएनए बनता है, फिर डीएनए से आरएनए, फिर प्रोटीन सिंथेसिस। अब हम लोग देख लें रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन क्या है, तो डीएनए का कॉपी बनना, ये कॉपिंग मैकेनिज्म ऑफ डीएनए को हम लोग बोलते हैं रेप्लिकेशन। और डीएनए में रेप्लिकेशन होता है, सबसे पहले बताए थे साइंटिस्ट, उनका नाम है क्रिक। डीएनए रेप्लिकेशन कैसे होता है, तो डीएनए रेप्लिकेशन हमेशा सेमी कंजर्वेटिव होता है। सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन का क्या मतलब है, तो इसमें जब भी डीएनए का नया कॉपी बनेगा तो इस नया कॉपी या नया टेम्पलेट में या नया डीएनए में नया, नया, नया कॉपी और टेम्पलेट ऑफ डीएनए में एक स्ट्रैंड पेरेंटल डीएनए का रहेगा, एक, एक डीएनए स्ट्रैंड जो रहता है वो पेरेंटल डीएनए रहता है और दूसरा स्ट्रैंड जो होता है न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए स्ट्रैंड रहता है। इसलिए डीएनए रेप्लिकेशन को हमेशा सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन कहते हैं। डीएनए रेप्लिकेशन के समय में जो एंजाइम हेल्प करता है <coughs> उसका नाम है डीडीडीपी।
डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। और ये एंजाइम क्यों ज़रूरत है? तो ये एंजाइम जो है हेल्प करता है एडिशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड को। ये एंजाइम हेल्प करता है एडिशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड को five prime to three prime direction में, और ये कंटिन्यूसली ऐड करता है न्यूक्लियोटाइड को फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में। अब हम लोग देखेंगे किस तरह से डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। तो सबसे पहले डीएनए जो है दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बनता है। दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन की पोलरिटी अपोजिट होती है। एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में जाता है तो दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में चलता है। और दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन एक इमेजिनरी एक्सिस पे दोनों अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे से कॉइल रहते हैं। तो रेप्लिकेशन के पहले डीएनए का दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन को खुलना है, अनवाइंड करना है। अनवाइंड करने के लिए और दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो है कॉइल्ड फॉर्म में एक दूसरे से अटैच रहते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड से। तो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन को अनवाइंड करना है, खोलना है, दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ना है, तो उसके लिए जो एंजाइम चाहिए वो है हेलिकेज, जो हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करता है दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन के बीच में, और जिसके कारण हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाता है और डीएनए का दोनों स्ट्रैंड जो है अलग हो जाता है। और ये हाइड्रोजन बॉन्ड टूटता है हेलिकेज एंजाइम की सहायता से फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन की तरफ, और इस कारण से अनवाइंडिंग होता है। तो जब रेप्लिकेशन फॉर्क बनता है तो वो वाई शेप्ड होता है। इस तरह से वाई शेप्ड रेप्लिकेशन फॉर्क बन गया, हाइड्रोजन बॉन्ड टूटता जा रहा है, इस तरह से वाई शेप्ड रेप्लिकेशन फॉर्क बनता जाएगा और इधर नया स्ट्रैंड ऑफ डीएनए सिंथेसिस होगा। अब ये जो वाई शेप्ड फॉर्क बना, जिसको हम लोग रेप्लिकेशन फॉर्क भी बोलते हैं डीएनए का, ये अब ये दोनों रेप्लिकेशन फॉर्क जो है पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का, अब ये पेरेंटल स्ट्रैंड बन जाता है और इस पेरेंटल स्ट्रैंड से दो नया डीएनए स्ट्रैंड बनेगा। दो पेरेंटल डीएनए स्ट्रैंड से नया डीएनए टू नया parental DNA parental DNA strand है उससे नया डीएनए स्ट्रैंड बनेगा और उस डीएनए स्ट्रैंड में एक कॉपी पेरेंटल का रहेगा और दूसरा न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए रहेगा। अब कैसे हो रहा है रेप्लिकेशन? तो एक पेरेंटल स्ट्रैंड जिसका पोलरिटी है फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन, उस पेरेंटल डीएनए स्ट्रैंड का जो newly synthesised DNA template strand है, न्यूली डीएनए स्ट्रैंड है, वो सिंथेसाइज करेगा डीएनए को फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में। और यहाँ पर जो एंजाइम काम करता है DNA dependent DNA polymerase enzyme काम करता है, जो कंटिन्यूसली ऐड करता है न्यूक्लियोटाइड को फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में। तो फर्स्ट पेरेंटल डीएनए स्ट्रैंड से जो नया डीएनए स्ट्रैंड बना वो एक कंटिन्यूस स्ट्रैंड है, क्योंकि यहाँ पे DNA dependent DNA polymerase enzyme जो है कंटिन्यूसली ऐड किया न्यूक्लियोटाइड को और ये कंटिन्यूस स्ट्रैंड बना न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए का। दूसरा दूसरा स्ट्रैंड पेरेंटल स्ट्रैंड जिसका पोलरिटी थ्री प्राइम से फाइव प्राइम एंड में था, उसमें नया जो डीएनए स्ट्रैंड बनेगा, नया टेम्पलेट बनेगा, न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए स्ट्रैंड बनेगा, वो थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में बनेगा। तो थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में जब नया सिंथेसाइज्ड होता है डीएनए का, तो वो कंटिन्यूस चेन नहीं बनता न्यूक्लियोटाइड यहाँ पर, इसलिए इसको हम लोग डिसकंटिन्यूस स्ट्रैंड कहते हैं या लैगिंग स्ट्रैंड कहते हैं। और यहाँ पर three prime five prime direction में लैगिंग स्ट्रैंड या डिसकंटिन्यूस स्ट्रैंड क्यों बना, तो यहाँ पर DNA dependent DNA polymerase enzyme जो है फंक्शन नहीं कर सकता है, क्योंकि उसका कैपेसिटी है सिर्फ न्यूक्लियोटाइड को कंटिन्यूसली ऐड करेगा तभी कंटिन्यूस स्ट्रैंड बनेगा। तो यहाँ पे कंटिन्यूसली ऐड नहीं कर पाता है थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में, इसलिए छोटा छोटा स्ट्रैंड डीएनए का बन जाता है। हर छोटा छोटा स्ट्रैंड को हम लोग बोलते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट, और लेटर ये फ्रेगमेंट जो है बाद में अटैच्ड होता है लाइगेज एंजाइम की सहायता से। तो अब ये जो न्यूली स्ट्रैंड सिंथेसाइज्ड हुआ दो, वो हमेशा अपने पेरेंटल स्ट्रैंड के साथ अटैच रहता है, इसलिए डीएनए रेप्लिकेशन को हम लोग semi conservative replication of DNA कहते हैं। अब हम लोग देखेंगे experimental proof of DNA replication. इसके लिए मटेरियल चाहिए डीएनडीपी यानी डीऑक्सी न्यूक्लियो ट्राइफॉस्फेट, उसके बाद नाइट्रोजन डेंसिटी के बेसिस पे नाइट्रोजन फिफ्टीन, नाइट्रोजन फोर्टीन, ये दोनों रेडियो एक्टिवली लेवल नहीं है, किंतु डेंसिटी बेसिस पे इन दोनों नाइट्रोजन को हम लोग अलग कर सकते हैं। एन फिफ्टीन ज़्यादा हैवी होता है in comparison to N nitrogen fourteen. इसको हम लोग डेंसिटी डिपेंडेंट स्टडी भी कहते हैं। ये प्रूफ करता है कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन है वो सेमी कंजर्वेटिव होता है। और सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट किया गया था और इस एक्सपेरिमेंट को प्रूव किया गया था बैक्टीरिया में, ई कोलाई बैक्टीरिया में। इसमें ई कोलाई बैक्टीरिया का डीएनए में इंट्रोड्यूस किया गया एन फिफ्टीन को, नाइट्रोजन फिफ्टीन को ई कोलाई के बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस किया गया। एन फिफ्टीन नाइट्रोजन फिफ्टीन जो है रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं है, पहले भी बताए थे। इसको हम लोग एन फोर्टीन नाइट्रोजन फोर्टीन से नाइट्रोजन फोर्टीन डीएनए, अगर नाइट्रोजन फोर्टीन से डीएनए लेबल्ड है और अगर डीएनए एंड नाइट्रोजन फिफ्टीन से लेबल्ड है तो दोनों का डीएनए को हम लोग आइसोलेट कर सकते हैं एक दूसरे से on the basis of density. तो ई कोलाई का डीएनए को इंट्रोड्यूस किया गया एन फिफ्टीन से। एन फिफ्टीन से इंट्रोड्यूस करने के बाद ई कोलाई का डीएनए को एन फोर्टीन मीडियम में ट्रांसफ़र किया गया ई कोलाई के डीएनए को, और कुछ इंटरवल के बाद उस सैंपल को एक्सट्रैक्ट किया जाएगा और डबल हेलिकल डीएनए का स्ट्रक्चर को स्टडी किया जाएगा। तो फर्स्ट ट्वेंटी मिनट के बाद जब सैंपल को एक्सट्रैक्ट किया गया, डीएनए का स्ट्रक्चर मिला, हाइब्रिड डीएनए, मिक्स डीएनए, उसमें एन फोर्टीन का भी स्ट्रैंड है और एन फिफ्टीन का भी स्ट्रैंड है दोनों में। फर्स्ट जनरेशन में दो डीएनए स्ट्रैंड मिला जिसमें एन फोर्टीन और एन फिफ्टीन डीएनए दोनों स्ट्रैंड पाया जाता है, हाइब्रिड और मिक्स डीएनए पाया गया। अब उसके बाद फिर आफ्टर फोर्टी मिनट्स फिर सैंपल से डीएनए को कलेक्ट किया गया। यहाँ पर फोर डीएनए कॉपीज़ मिला। फोर डीएनए कॉपीज़ में जो दो डीएनए कॉपी था बीच वाला, इसमें ये एन फोर्टीन डीएनए वाला कॉपी है, प्योर डीएनए का कॉपी है, और दूसरा दो डीएनए जो था मिक्स्ड था, हाइब्रिड डीएनए डबल स्टैंडर्ड था, जिसमें एन फोर्टीन और एन फिफ्टीन डीएनए दोनों है और बीच में एन फोर्टीन या लाइट डीएनए वाला डीएनए है। तो इससे हम लोग कह सकते हैं कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन है सेमी कंजर्वेटिव होता है। अब हम लोग देख लें ट्रांसक्रिप्शन क्या है। तो डीएनए में जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है कोडेड फॉर्म में, उस इंफॉर्मेशन को कॉपी करना मैसेंजर आरएनए के द्वारा और उसके बाद उससे प्रोटीन सिंथेसिस करना, कॉपिंग, कॉपी करना इंफॉर्मेशन को, डीएनए में जो इंफॉर्मेशन है कोडेड फॉर्म में जेनेटिक इंफॉर्मेशन प्रोटीन सिंथेसिस का, उसको कॉपी करना एक स्ट्रैंड, डीएनए के एक स्ट्रैंड में, सिर्फ वन स्ट्रैंड में जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है कोडेड फॉर्म में प्रोटीन सिंथेसिस का, उसको कॉपी करके मैसेंजर आरएनए बनाना, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन में अभी बोले सिंगल स्ट्रैंड ऑफ डीएनए जिसमें जेनेटिक इंफॉर्मेशन है कोडेड फॉर्म में प्रोटीन सिंथेसिस का। तो why one strand of DNA participate in transcription, क्यों एक ही स्ट्रैंड पार्टिसिपेट करता है डीएनए का? तो डीएनए तो दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना हुआ है, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, इसमें दो स्ट्रैंड है डीएनए का, दोनों स्ट्रैंड टेम्पलेट हो सकता है किंतु एक ही स्ट्रैंड टेम्पलेट के हिसाब से यूज़ किया जाता है। अगर दोनों स्ट्रैंड टेम्पलेट बन जाए तो दोनों स्ट्रैंड से दो अलग आरएनए बनेगा, आरएनए का कॉपी बनेगा जिसमें न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस अलग होगा। और अगर दो अलग आरएनए दोनों में डिफरेंट कोड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस, तो they will code for different amino acid, और उसके बाद दोनों आरएनए से दो अलग-अलग प्रोटीन बनेगा।
और जिसके कारण पूरा ट्रांसक्रिप्शन मैकेनिज्म जो है कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। और अगर दो दो डीएनए स्ट्रैंड से दो स्ट्रैंड ऑफ आरएनए बनता है और दोनों स्ट्रैंड ऑफ आरएनए डीएनए का कॉम्प्लीमेंट्री होता, दो, दो स्ट्रैंड ऑफ डीएनए से अगर दो स्ट्रैंड ऑफ आरएनए है और दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है आरएनए के, तो they will form the double stranded RNA. जैसे डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है तो उससे दो आरएनए बना और दोनों आरएनए अगर दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री बेस सीक्वेंस को बेयर करते हैं तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए हो जाएगा और ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जो है प्रिवेंट करेगा ट्रांसलेशन ऑफ प्रोटीन। अब ट्रांसक्रिप्शन के लिए एक साइट चाहिए जिसको हम लोग ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कहते हैं। तो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए तो कॉइल स्ट्रक्चर होता है, तो जहाँ से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं रेप्लिकेशन पॉइंट या ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। रेप्लिकॉन क्या है? तो यूनिट ऑफ रेप्लिकेशन को हम लोग रेप्लिकॉन कहते हैं जिसमें एक ओरिजिन साइट होता है। तो DNA double helically coiled structure है, दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना है और दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन डीएनए का एक दूसरे से अटैच रहता है बाय हाइड्रोजन बॉन्ड। तो सबसे पहले रेप्लिकेशन स्टार्ट करने से पहले पॉइंट ऑफ रेप्लिकेशन पे डीएनए को अनवाइंड करना है। डीएनए अनवाइंड कैसे होगा? तो by breaking the hydrogen bond between the two polynucleotide chain. और ये हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने के लिए नाइट्रोजन बेसिस के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड है पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन पर, <clears throat> उसको तोड़ने के लिए जो एंजाइम की आवश्यकता पड़ती है उसको हम लोग हेलिकेज कहते हैं, जिससे डीएनए स्ट्रैंड पॉइंट ऑफ रेप्लिकेशन पे खुलने लगता है हाइड्रोजन बॉन्ड के टूटने के कारण। अब ट्रांसक्रिप्शन क्या है देख लें। तो डीएनए से मैसेंजर आरएनए बनना फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में, इसको हम लोग बोलते हैं डीएनए ट्रांसक्रिप्शन या the process of copying the genetic information. DNA में कोडेड फॉर्म में प्रोटीन सिंथेसिस का जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है उसको कॉपी करके डीएनए के वन स्ट्रैंड से मैसेंजर आरएनए बनाना, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन के लिए क्या चाहिए? तो ट्रांसक्रिप्शन के लिए ट्रांसक्रिप्शन यूनिट चाहिए। तीन ट्रांसक्रिप्शन यूनिट हैं, एक है प्रमोटर, दूसरा है स्ट्रक्चरल जीन और तीसरा है टर्मिनेटर। अब डीएनए का दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, डीएनए में दो स्ट्रैंड है, तो एक ही स्ट्रैंड से एक ही स्ट्रैंड ट्रांसक्रिप्शन में भाग लेता है और दूसरा स्ट्रैंड ट्रांसक्रिप्शन में भाग नहीं लेता, उसको हम लोग कोडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। और जो ट्रांसक्रिप्शन में भाग लेता है उसको हम लोग टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, दोनों का अपोजिट पोलरिटी है। एक चेन फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में जाता है तो दूसरा चेन है थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में जाता है। और जो चेन थ्री प्राइम से थ्री थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में जा रहा है वही चेन जो है टेम्पलेट स्ट्रैंड के हिसाब से काम करेगा, क्योंकि <clears throat> उस स्ट्रैंड से जो नया मैसेंजर आरएनए बनेगा फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में, वो कंटिन्यूस स्ट्रैंड होगा, क्योंकि यहाँ पर DNA dependent DNA polymerase enzyme जो है वो ऐड करता है न्यूक्लियस न्यूक्लियोटाइड को फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में कंटिन्यूसली ऐड करता है, ठीक है। इसलिए एक ही स्ट्रैंड डीएनए का टेम्पलेट स्ट्रैंड है, उसी से मैसेंजर आरएनए बनेगा। और दूसरा स्ट्रैंड जो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में जा रहा है उसको हम लोग कोडिंग स्ट्रैंड कहते हैं, किंतु ये किसी चीज़ को कोड नहीं करता है। ये फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में जा रहा है और ना ही टेम्पलेट स्ट्रैंड के हिसाब से काम कर पाएगा, क्योंकि इस स्ट्रैंड से जो डीएनए सिंथेसाइज्ड होगा वो कंटिन्यूस नहीं होगा, लैगिंग स्ट्रैंड होगा, छोटा छोटा डीएनए का फ्रैगमेंट बनेगा, क्योंकि यहाँ पर डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज काम नहीं कर सकता है, क्योंकि इस स्ट्रैंड से जो डीएनए बनेगा थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में, तो वहाँ पर DNA dependent DNA polymerase enzyme काम नहीं करता, क्योंकि थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन में ये एंजाइम कंटिन्यूसली ऐड नहीं करता है न्यूक्लियोटाइड को। और जैसे छोटा छोटा फ्रैगमेंट बनता है डीएनए का, जिसको ओकाजाकी फ्रैगमेंट कहते हैं, और लैगिंग स्ट्रैंड बनता है, डिसकंटिन्यूस स्ट्रैंड बनता है, बाद में उसको जोड़ करके लैगेज एंजाइम से एक बड़ा स्ट्रैंड बनता है। इसलिए सेकेंड स्ट्रैंड ऑफ डीएनए को कोडिंग स्ट्रैंड ही कहते हैं, किंतु ये कोड नहीं करता और ना ही टेम्पलेट स्ट्रैंड का काम करेगा मैसेंजर आरएनए के सिंथेसिस में। और ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में तीन चीज़ होता है, प्रोमोटर, स्ट्रक्चरल जीन और टर्मिनेटर। प्रोमोटर क्या है, तो ये फाइव प्राइम एंड की तरफ पाया जाता है स्ट्रक्चरल जीन के सामने, और इसमें पैलिंड्रोमिक जीन सीक्वेंस पाया जाता है जी ए ए टी टी सी, और इसको हम लोग टाटा बॉक्स भी बोलते हैं। और इस प्रोमोटर साइट से अटैच्ड होता है enzyme DNA dependent RNA polymerase enzyme, और सिग्मा फैक्टर अटैच्ड होता है, तभी ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है डीएनए का। और जैसे डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो जाता है, यहाँ से सिग्मा फैक्टर रिलीज हो जाता है। उसके बाद दूसरा साइट है टर्मिनेटर साइट, जो थ्री प्राइम एंड की तरफ पाया जाता है और कोडिंग सीक्वेंस कोडिंग स्ट्रैंड के पीछे पाया जाता है। और इसको टर्मिनेटर क्यों कहते हैं, तो ये एंड करता है ये साइट ट्रांसक्रिप्शन का, डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन को स्टॉप करता है। इसमें जो जीन सीक्वेंस पाया जाता है उसको हम लोग स्टॉप कोडॉन बोलते हैं, जैसे U A A, U A G, U G A. और इस यूनिट से सिर्फ टर्मिनेट नहीं करता, इस यूनिट से बाइंड होता है आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम और आरओ फैक्टर, और ये पहले आरएनए पॉलीमरेज और रो फैक्टर दोनों मिल करके मैसेंजर आरएनए के चेन को इलोंगेट करता है और फिर जब इस पर टर्मिनेटर कोडॉन आ जाता है, स्टॉप कोडॉन आ जाता है, तीन तो स्टॉप कोडॉन है, U A A, U A G, U G A, AMBA, okra और अप्पल, तब उसके बाद डीएनए का ट्रांस-, ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप हो जाता है और नया मैसेंजर हेट्रोजीनस मैसेंजर आरएनए बनता है। अब हम लोग देखें स्ट्रक्चरल जीन क्या है, तो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट है टेम्पलेट स्ट्रैंड पे, जिसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रक्चरल जीन। स्ट्रक्चरल जीन दो तरह का होता है, मोनोसिस्ट्रोनिक और पॉलीसिस्ट्रोनिक। मोनोसिस्ट्रोनिक स्ट्रक्चरल जीन किसको कहते हैं, तो मोनोसिस्ट्रोनिक स्ट्रक्चरल जीन जो है ये यूकैरियोट में पाया जाता है और इसमें जो जेनेटिक कोड सीक्वेंस रहता है वो सिर्फ वन यूनिट ऑफ प्रोटीन को सिंथेसिस करता है और मोनोसिस्ट्रोनिक जीन सीक्वेंस में only one genetic code sequence है जो वन प्रोटीन सिंथेसिस को कोड करता है और ये हेट्रोजीनस होता है। इसमें कोडिंग सीक्वेंस भी होता है, नॉन कोडिंग सीक्वेंस भी होता है। कोडिंग सीक्वेंस ऑफ जीन को एक्सॉन कहते हैं और नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हम लोग इंट्रोन कहते हैं। इंट्रोन नॉन कोडिंग है, साथ में नॉन एक्सप्रेसिव भी है और ये मैच्योर आरएनए में दिखाई नहीं देता है और मैच्योर आरएनए से इंट्रोन को रिप्लेस किया जाता है स्प्लाइसोसोम से, तब प्योर मैसेंजर आरएनए बनता है। पॉलीसिस्ट्रोनिक स्ट्रक्चरल जीन जो है ये बैक्टीरिया में या प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है और इसमें बहुत सारा जेनेटिक कोड सीक्वेंस होता है जो एक साथ मिलकर के कोड करता है बहुत सारे प्रोटीन के सिंथेसिस को और इसमें सिर्फ कोडिंग सीक्वेंस एक्सॉन ही पाया जाता है, इंट्रॉन एब्सेंट होता है। अब हम लोग देख लें टाइप ऑफ आरएनए। तीन तरह का आरएनए है, messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA. Messenger RNA क्या करता है, ये कॉपी करता है coded information from single DNA strand of the protein synthesis, जिसको हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, और उसके बाद ये ट्रांसलेट करता है उस कोडिंग सीक्वेंस ऑफ प्रोटीन को, coding sequence of protein synthesis का इंफॉर्मेशन को, और जिससे पॉलीपेप्टाइड चेन बनाता है और प्रोटीन सिंथेसिस करता है। ट्रांसफ़र आरएनए क्या करता है, ट्रांसफ़र आरएनए में एंटीकोडॉन जो होता है वो कॉम्प्लीमेंट्री होता है मैसेंजर आरएनए के कोडॉन का, और अपने एंटीकोडॉन से वो मैसेंजर आरएनए के कोड को रीड करता है और specific amino acid protein synthesis के लिए राइबोसोम में लाता है और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। राइबोसोमल आरएनए है, ये वर्किंग बेंच है प्रोटीन सिंथेसिस का और ये ट्रांसलेशन में उत्प्रेरक का काम करता है, कैटालाइटिक रोल है।
अब हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कैसे होता है, किस तरह से कॉपिंग हो रहा है सिंगल डीएनए स्ट्रैंड में जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है प्रोटीन प्रोटीन सिंथेसिस का, किस तरह से कॉपी होकर के उस स्ट्रैंड का इंफॉर्मेशन मैसेंजर आरएनए में आ रहा है, जिसको हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन में हेल्प करता है enzyme DNA dependent DNA polymerase DDDP, DNA dependent RNA polymerase DDRP. Transcription जो प्रोसेस है तीन स्टेप में कंप्लीट होता है, इनिशिएशन, इलोंगेशन एंड टर्मिनेशन। तो ये डीएनए का दो टेम्पलेट है, एक थ्री प्राइम एंड से फाइव प्राइम एंड में की पोलरिटी है, दूसरा स्ट्रैंड है जो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम एंड में जाता है। और इसमें से थ्री प्राइम एंड और फाइव प्राइम एंड वाला जो स्ट्रैंड है डीएनए का, ये टेम्पलेट स्ट्रैंड के हिसाब से काम करता है। और यहाँ ट्रांसक्रिप्शन के लिए तीन ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का ज़रूरत पड़ता है, प्रोमोटर और दूसरा स्ट्रैंड जो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम में है, इसको हम लोग कोडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। कोडिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता है और ना ही इसका ट्रांसक्रिप्शन होता है। और सिर्फ थ्री प्राइम से फाइव प्राइम एंड वाला जो पोलरिटी है डीएनए स्ट्रैंड का, इसी का ट्रांसक्रिप्शन होगा, इसी पर स्ट्रक्चरल जीन पाया जाता है। और यहीं पर DNA dependent DNA polymerase enzyme काम करता है और वो ऐड करता है कंटिन्यूस स्ट्रैंड फाइव प्राइम से थ्री प्राइम एंड में न्यूक्लियोटाइड का, इसलिए यही टेम्पलेट स्ट्रैंड के हिसाब से काम करेगा। और ट्रांसक्रिप्शन के लिए तीन यूनिट चाहिए, प्रोमोटर, स्ट्रक्चरल जीन और टर्मिनेटर। स्ट्रक्चरल जीन बीच में होता है, three prime five prime end वाले पोलरिटी वाले डीएनए स्ट्रैंड पे होता है और उसके सामने में होता है प्रोमोटर। प्रोमोटर <coughs> साइट जो है उसमें पैलिंड्रोमिक जीन सीक्वेंस पाया जाता है, जी ए ए टी टी सी, इसको हम लोग टाटा बॉक्स भी बोलते हैं। और इससे बाइंड करता है एंजाइम आरएनए पॉलीमरेज और सिग्मा फैक्टर और इनिशिएट करता है ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को। और छोटा आरएनए प्राइमर स्ट्रैंड बनना शुरू होता है फाइव प्राइम से थ्री प्राइम एंड में, एंड के डायरेक्शन में। और जैसे ही इनिशिएशन हो जाता है, छोटा आरएनए प्राइमर बन जाता है, सिग्मा फैक्टर रिलीज हो जाता है। और पह-, उसके बाद टर्मिनेटर साइट पे होता है, टर्मिनेटर साइट से बाइंड होता है आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम और रो फैक्टर, जो इस चेन को इलोंगेट करता है। छोटा आरएनए प्राइमर जो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम एंड में बना था उसको इलोंगेट करता है आरएनए पॉलीमरेज और रो फैक्टर। और आरएनए पॉलीमरेज जो है डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज उस फाइव प्राइम से थ्री प्राइम एंड में कंटिन्यूसली ऐड करता है न्यूक्लियोटाइड को, और जिससे मैसेंजर आरएनए का लॉन्ग चेन फॉर्म हो जाता है। उसके बाद टर्मिनेटर साइड में स्टॉप कोडन भी है, U A A, U A G, U G A, AMBA, okra और ओबल, ओपल, जो ट्रांसक्रिप्शन को स्टॉप कर देता है और रो फैक्टर को रिलीज कर देता है।
और ये बाइंड कर जाता है डीएनए के स्ट्रैंड से और फर्दर ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप हो जाता है और न्यू हेट्रोजीनस आरएनए रिलीज हो जाता है, हेट्रोजीनस मैसेंजर आरएनए रिलीज हो जाता है। और ये जो न्यू हेट्रोजीनस आरएनए बना, इस मैसेंजर आरएनए बना, इसको हेट्रोजीनस मैसेंजर आरएनए क्यों कहते हैं? तो इसमें कोडिंग और non coding sequence mix form में रहता है। कोडिंग सीक्वेंस को हम लोग एक्सॉन बोलते हैं, नॉन कोडिंग सीक्वेंस को इंट्रॉन बोलते हैं। इंट्रॉन ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव नहीं है, तो हेट्रोजीनस मैसेंजर आरएनए से इस इंट्रॉन को रिमूव करना है और इसको रिमूव किया जाता है with the help of spliceozyme enzyme. और जब रिमूव हो जाता है इंट्रॉन तो एक्सॉन को फिर अटैच कर दिया जाता है, जैसे प्योर मैसेंजर आरएनए बनने लगता है। अब उस प्योर मैसेंजर आरएनए में कैपिंग और टेलिंग होता है। फाइव प्राइम एंड में कैपिंग होता है मिथालिन, मिथा, मिथाइल ग्वानोसिन का। ये एक न्यूक्लियोटाइड है, ट्राइफॉस्फेट है, जो फाइव प्राइम एंड में आरएनए का ऐड किया जाता है कैप के हिसाब से मिथाइल ग्वानोसिन को फाइव प्राइम एंड में कैप के जैसा इसको ऐड किया जाता है, इसलिए इस प्रोसेस को कैपिंग कहते हैं। और थ्री प्राइम एंड में टेल ऐड किया जाता है फॉलोड बाय टेलिंग। टेलिंग में एडेनाइलेट रेसिड्यू दो, दो सौ से तीन सौ बेस पेयर लेंथ का होता है, उसको थ्री प्राइम एंड में ऐड किया जाता है मैसेंजर आरएनए के, और इस तरह से प्योर मैसेंजर आरएनए बन जाता है और इस तरह से डीएनए ट्रांसक्रिप्शन हो जाता है। अब हम लोग देखें जेनेटिक कोड क्या है, तो हम लोग जानते हैं टोटल नाइट्रोजनस बेस जो है डीएनए में चार है, adenine guanosine, adenine, adenine guan, aden, adenine guanine cytosine thymine. और हम लोगों के पास अमीनो एसिड है ट्वेंटी, तो अगर दो दो नाइट्रोजनस बेस से कोड बनाया जाए तो क्या होगा, चार नाइट्रोजनस बेस है और अगर दो दो नाइट्रोजनस बेस का अगर कोड होता तो कितना अमीनो एसिड को वो कोड कर सकता है, तो four to the power two किए तो सोलह आया। दो number of nitrogenous base used for making the code, तो सिक्सटीन कोड बन सकता है। और हमारे पास ट्वेंटी अमाइनो एसिड है और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए चाहिए, तो ये वाला जो कोड दो नाइट्रोजन, नाइट्रोजनस बेस मिलके एक कोड बनाएगा, ये इनवैलिड हो गया। बाद में फिर सोचा गया तीन तीन नाइट्रोजनस बेस अगर मिलके कोड बनाता है तो ट्रिपलेट कोडॉन बनेगा, और तीन न्यूक्लियोटाइड को अगर यूज़ करते हैं तो क्या होगा, तो फोर नाइट्रोजनस बेस था उसको three to the power four to the power three कर दिया गया। थ्री, थ्री नाइट्रोजनस बेसेस या थ्री न्यूक्लियोटाइड अगर ट्रिपलेट कोडॉन बनाता है तो कितना कोडॉन बन सकता है ट्रिपलेट कोडॉन, सिक्सटी फोर कोडॉन।
तो जेनेटिक कोड क्या है? तो कोड डीएनए के ऊपर जो ट्रिपलेट कोडॉन है नाइट्रोजनस बेसिस का बना हुआ, जिसमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन रहता है कोडेड फॉर्म में प्रोटीन सिंथेसिस का, उसको ट्रांसक्राइब किया जाता है तो मैसेंजर आरएनए बनता है, जिससे डीएनए में प्रोटीन सिंथेसिस का जो इन्फॉर्मेशन है वो मैसेंजर आरएनए में चला जाता है, फिर वो ट्रांसलेट करता है उस कोडेड इन्फॉर्मेशन को प्रोटीन सिंथेसिस का और पॉलीपेप्टाइड चेन बनाता है अमीनो एसिड का, जिससे प्रोटीन बनता है। तो अब हम लोग देख लिए कि ट्रिपलेट कोडॉन ही होना चाहिए जिससे 64 कोडॉन बनेगा, क्योंकि नंबर ऑफ नाइट्रोजनस बेसिस अगर 4 है तो ट्रिपलेट कोडॉन अगर बनता है तो सिक्स ट्रिपलेट कोडॉन अगर हम लोग लेते हैं तो 64 कोडॉन बनता है और नंबर ऑफ 20 अमाइनो एसिड है 20 जो वन यूनिट प्रोटीन के लिए ज़रूरी है। तो कैसे कोडॉन बनता है इसको हम लोग देख लें। ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकेंड पोजीशन, ये थर्ड पोजीशन। फर्स्ट पोजीशन में हम लोग चारों नाइट्रोजनस बेस को ले लिए, सिक्सटीन बॉक्स बना लिए, हर बॉक्स में फर्स्ट पोजीशन पे चारों नाइट्रोजनस बेस लिख दिए, यूरेसिल, साइटोसिन, एडेनिन, ग्वानिन। उसी तरह से सेकेंड पोजीशन में चारों बॉक्स के सामने यूरेसिल, साइटोसिन, एडेनिन, ग्वानिन और थर्ड पोजीशन में हर बॉक्स में चारों नाइट्रोजनस बेसिस को लिखे और सबको मल्टीप्लाई करना है। U U U, U U C, U U A, U U G. इसी तरह से दूसरा वाला C U U, C U C, C U A, C U G, इस तरह से करके 64 कोडॉन बना। अब हर कोड जो है ट्रिपलेट कोड अलग-अलग अमाइनो एसिड को कोड करता है। जैसे यू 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 है फिनाइल, फिनाइल, फिनाइल एलानिन को कोड करता है, यू यू ए है तो वो ल्यूसिन को कोड करता है, यू यू सी भी फिनाइल एलानिन को कोड करता है, you see you serine को कोड करता है, you see you इस तरह से बना था, सी सी you pro, proline को कोड करता है, ये सब डिफरेंट अमाइनो एसिड है। ए यू you isoleucine को कोड करता है, ए यू जी मिथियोनिन को कोड करता है, ये स्टार्टिंग कोडॉन रहता है मैसेंजर आरएनए पे। जी यू you valine को कोड करता है। यहाँ पे चारों जो है सब एक ही अमाइनो, चारों कोडॉन जो है एक ही अमाइनो एसिड को कोड कर रहा है। G C U, G C A, G C C, G C A, G C G, ये सब भी एक ही अमाइनो एसिड को कोड कर रहा है, एलानिन को। A C U, A C C, A C A, A C G, ये भी कैसे बन रहा है, A C U, A C second वाला, इस ये थर्ड, ये थ, ये थर्ड वाला, ये से, ये वाला, इसको चारों से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दिया तो ये रिजल्ट आ गया। ये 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 चारों को मल्टीप्लाई कर दिए, चारों को मल्टीप्लाई कर दिए, इस तरह से रिजल्ट आ जाता है। तो हम लोग देख लिए किस तरह से 64 कोडॉन बना और कोडॉन कैसे कैसे अमीनो एसिड को कोड कर रहा है। इसमें से यहाँ पर देख रहे हैं U A A, U A G, इस, इसको हम लोग स्टॉप कोडॉन बोलते हैं। यू जी ए, ये भी एक स्टॉप कोडॉन है जो ट्रांसक्रिप्शन को स्टॉप कर देता है चेन से अटैच्ड होने के बाद। अब हम लोग देख लें सैलेंट फीचर जेनेटिक कोड का क्या है। तो जेनेटिक कोड हमेशा ट्रिपलेट कोडॉन से बनता है और तीन नाइट्रोजनस बेस एक साथ मिलकर के ट्रिपलेट कोडॉन बनाते हैं। हम लोगों के पास चार नाइट्रोजन बेस है, ट्वेंटी अमाइनो एसिड है। सो कोडॉन को हमेशा ट्रिपलेट होना है और जिसके कारण हम लोग के पास टोटल 64 कोडॉन है। अब इस टोटल 64 कोडॉन में से 61 कोडॉन जो है कोड करता है अमाइनो एसिड को, और जो तीन अमाइनो एसिड है U A A, U A G, U G A, ये कोई भी अमाइनो एसिड को कोड नहीं करता है, इसलिए इसको हम लोग स्टॉप कोडॉन बोलते हैं। तीन तो स्टॉप कोडॉन है 64 में, U A A, U A G, U G G, ये अम्बा, ओकारा और ओपल। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक क्या है जेनेटिक कोड का, तो ये अनएम्बिगुअस होता है, स्पेसिफिक होता है। मतलब कहा गया है कि वन कोडॉन एक ही अमीनो एसिड को कोड करता है, कभी-कभी one amino acid is coded by more than one codon. और डिजेनरेटिव भी होता है जेनेटिक कोडॉन, क्योंकि सम अमाइनो एसिड जो है कोड किया जाता है बहुत एक ही code, some amino acid which are coded by more than one codon. जैसे यहाँ पर देखेंगे एलानिन जो अमाइनो एसिड है वो मोर देन वन कोडॉन से कोड किया जा रहा है, तो वहाँ पे ये डिजेनरेटिव हो जाता है। और ये स्पेसिफिक भी होता है, वन अमाइनो एसिड कोड करता है, one he, one amino acid is coded by one code codon. और ये डिजेनरेटिव होता है कभी-कभी, क्योंकि कभी एक ही अमाइनो एसिड बहुत, जब एक ही अमाइनो एसिड को कोड किया जाता है डिफरेंट कोडॉन से, तो उस समय में ये डिजेनरेटिव हो जाता है। और जब भी कोडॉन लिखते हैं, ट्रिपलेट कोडॉन लिखते हैं, उसके बीच में कॉमा नहीं लिखना है, it is comma less. और कोड यूनिवर्सल होता है, हर जगह एक ही कोड ट्रिपलेट कोडॉन यूज किया जाता है। जैसे यू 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 ये कोड करता है हमेशा फिना, फिना, फिनाइल एलानिन को, बैक्टीरिया और in case of human. A U G को स्टार्टिंग कोडॉन कहते हैं और ये कोड करता है मिथियोनिन को, ये इसको इनिशिएशन कोडॉन भी कहते हैं। अब जैसे हम लोग यहाँ पर लिखे हैं जेनेटिक कोड कुछ, इसके बीच में कोई कॉमा नहीं है, ये अनएम्बिगुअस है। One amine, one triplet codon codes for only one amino acid. कभी-कभी अनएम्बिगुअस हो जाता है, One amino acid is coded by more than codon और इनके बीच में कोई कॉमा नहीं लिखा गया है। अब ए यू जी है, इसका मतलब ये जिस अमाइनो एसिड को कोड करेगा उसका नाम है मिथियोनिन। You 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 ये कोड करेगा phenyl alanine, you you सी ये कोड करेगा phenyl alanine, you you सी ये भी phenyl alanine, U U U U phenyl alanine, सब इस तरह से कोडॉन है जो कोड करता है अमाइनो एसिड को। अब हम लोग थोड़ा देख लें ट्रांसफ़र आरएनए क्या है। इसको हम लोग एस आर एन ए या सॉल्युबल आरएनए कहते हैं, क्योंकि ये रीड कर सकता है मैसेंजर आरएनए का कोड को अपने एंटीकोडॉन के द्वारा एक हैंड में, और दूसरे हैंड में जब ये एंटीकोडॉन के द्वारा मैसेंजर आरएनए के कोड को रीड करता है तो उसका दूसरा हैंड होता है अमाइनो एसिड एक्टिवेटर साइट, जिससे वो स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को किस अमाइनो एसिड का जरूरत है उसी अमाइनो एसिड को बाइंड करके लेकर के आता है। एंटीकोडॉन क्या है? तो ये क्लोवर लीफ लाइक स्ट्रक्चर है और इसमें नीचे में एंटीकोडॉन साइट होता है, एक लूप है, उस लूप में एंटीकोडॉन साइट होता है। ये एंटीकोडॉन में जो ट्रिपलेट कोडॉन है वो हमेशा कम्प्लीमेंट्री होता है मैसेंजर आरएनए के कोड के। जैसे यू ए सी है तो इसका कोड होगा ए you ji, anticodon complementary होगा मैसेंजर आरएनए के। और अमाइनो एसिड एक्टिवेटर साइट भी होता है आरएनए में, ट्रांसफ़र आरएनए में, जिससे वो एंटीकोडॉन के द्वारा मैसेंजर आरएनए का कम्प्लीमेंट्री बेस सीक्वेंस को रीड करता है और उसको पहचान करके रीड करके स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को अमाइनो एसिड एक्टिवेटर साइट से बाइंड करके लेके आता है, राइबोसोम में प्रोटीन सिंथेसिस करता है। और एक transfer RNA, each transfer RNA specific होता है स्पेसिफिक अमाइनो एसिड के, मतलब 21 अमाइनो एसिड है तो उसको लाने के लिए 21 ट्रांसफ़र आरएनए चाहिए। अब हम लोग देख लें ट्रांसलेशन क्या है। तो डीएनए में जो कोडेड इंफॉर्मेशन था प्रोटीन सिंथेसिस का, वो कॉपी होकर के मैसेंजर आरएनए में आ गया था, तो उसको हम लोग बोले थे ट्रांसक्रिप्शन। अब मैसेंजर आरएनए उस कोडेड इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट करेगा और फॉर्म करेगा चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड और प्रोटीन सिंथेसिस करेगा। उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ट्रांसलेशन। यहाँ पर पॉलीमराइजेशन ऑफ अमाइनो एसिड होता है। 21 अमाइनो एसिड एक साथ आते हैं, दोनों सब एक दूसरे से ज्वाइन करते हैं पेप्टाइड बॉन्ड से। उसके बाद पेप्टाइड बॉन्ड को बनाने के लिए एनर्जी चाहिए और जब पॉलीमराइजेशन हो जाता है अमाइनो एसिड का, तब 21 अमाइनो एसिड का और वो बाइंड हो जाते हैं पेप्टाइड बॉन्ड से, प्रोटीन 1 यूनिट प्रोटीन बनता है। अब हम लोग देख लें स्टेप्स ऑफ ट्रांसलेशन क्या क्या है। तो पहला स्टेप है चार्जिंग ऑफ ट्रांसफ़र आरएनए और amino acylation of transfer RNA.
मतलब चार्जिंग में क्या होता है, ट्रांसफ़र आरएनए पहले amino acid, charging of transfer RNA या amino acylation of transfer RNA क्या है, तो इस प्रोसेस में अमाइनो एसिड जो है एक्टिवेट होता है इन प्रेजेंस ऑफ एटीपी। पहले अमाइनो एसिड, कोई भी अमाइनो एसिड जो है चार्ज होता है एटीपी के प्रेजेंस में, उसके बाद वो एक्टिवेटेड अमाइनो एसिड जो है बाइंड करता है ट्रांसफ़र आरएनए से, स्पेसिफिक ट्रांसफ़र आरएनए से in presence of enzyme amino acid synthetase और बनाता है अमाइनो एसाइल ट्रांसफ़र आरएनए या चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए। और उसके बाद ट्रांसलेशन शुरू होता है। ट्रांसलेशन तीन स्टेप में कंप्लीट होता है, like transcription, initiation, elongation and termination. और प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ होता है? राइबोसोम में। अब इस तरह से दूसरा अमाइनो एसिड भी अमाइनो एसाइलेशन या चार्जिंग ऑफ ट्रांसफ़र आरएनए या amino acylation of transfer RNA दूसरा अमाइनो एसिड का भी होता है। तो दूसरा चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए, दो चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए को जिससे अमाइनो एसिड बाइंड है एक दूसरे के पास लाया जाता है, तो जिससे क्या होता है, दोनों चा-, चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए पे जो अमाइनो एसिड है दोनों एक दूसरे से अटैच्ड हो जाते हैं by formation of peptide bond between the two amino acid. और ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम कहाँ होता है? राइबोसोम में। राइबोसोम में प्रोकैरियोट का राइबोसोम का सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट है सेवेंटी एस। इसमें दो सब यूनिट होता है, स्मॉल और लार्ज। स्मॉल सब यूनिट होता है थर्टी एस, लार्ज सब यूनिट होता है फिफ्टी एस। अब इस थर्टी एस सब यूनिट से बाइंड होता है मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए में अपना कोडिंग सीक्वेंस रहता है, कोडॉन होता है, ट्रिपलेट कोडॉन, जैसे जी यू यू है, जी सी ए है। और लार्ज सब यूनिट है राइबोसोम का, जो फिफ्टी एस सब यूनिट होता है। राइबोसोम प्रोटीन बेंच के हिसाब से काम करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में भाग लेता है। और फिफ्टी एस सब यूनिट में दो साइट पाया जाता है, एक होता है ए साइट और दूसरा होता है पी साइट। और यहीं पर पेप्टाइड बॉन्ड का इलोंगेशन होता है और ये दोनों साइट एक दूसरे के पास इतना क्लोज रहते हैं कि यहाँ पर पेप्टाइड बॉन्ड दो अमाइनो एसिड के बीच में आराम से फॉर्म हो सकता है।
अब ये जो ए साइट है, इस ए साइट से पहले ट्रांसफ़र आरएनए बाइंड करता है, बाइंड करके अपना एंटीकोडॉन से मैसेंजर आरएनए के कोडॉन को रीड करता है और रीड करने के बाद वो एक स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को ले करके आता है अपना अमाइनो एसाइल साइट से बाइंड करके, और अमाइनो एसिड और चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए अपने साथ जो अमाइनो एसिड वैलिन को लेके आया, ये बाइंड कर जाता है ए साइट पर। अब ये जो ए साइट है, अब ये ए साइट वाला जो ट्रांसफ़र आरएनए है वो मूव कर जाता है थोड़ा आगे पी साइट पर, और, और दूसरा ट्रांसफ़र आरएनए आता है और वो ट्रांसफ़र आरएनए फिर रीड करता है दूसरा कोडॉन को, ठीक है, और उसको रीड करके दूसरा स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को लाता है ए साइट पर, और पहला वाला जो ट्रांसफ़र आरएनए था चार्ज वाला वो पी साइट पे आ जाता है, और जैसे वो लाया था अपने साथ वैलिन और दूसरा लाया, पहला आया था एलानिन, दूसरा आया वैलिन। अब एलानिन और वैलिन दोनों ट्रांसफ़र आरएनए में हैं और दोनों एक दूसरे के क्लोज्ड है, दोनों अमाइनो एसिड, तो दोनों के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्म होता है और फिर ए साइड से ट्रांसफ़र आरएनए पी से साइड पे चला जाता है, फिर तीसरा ट्रांसफ़र आरएनए तीसरा अमाइनो एसिड को लाता है और पी साइड वाला फिर आगे मूव करता है, तीसरा ट्रांसफ़र आरएनए फिर अटैच्ड होता है पी साइड पर और सबका अमाइनो एसिड एक दूसरे से जुड़ जाता है पेप्टाइड बॉन्ड से, और बाद में ये पेप्टाइड बॉन्ड जो है रिलीज हो जाता है साइटोप्लाज्म में, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। तो हम लोग देखेंगे ट्रांसलेशन तीन स्टेप में कंप्लीट होता है, इनिशिएशन, इलोंगेशन एंड टर्मिनेशन। और इसमें राइबोसोम का राइबो ये इसमें और ये होता है राइबोसोम में, राइबोसोम को वर्किंग बेंच कहते हैं प्रोटीन सिंथेसिस का, और ये यहीं पर तीनों स्टेप कंप्लीट होता है। राइबोसोम का जो स्मॉलर सब यूनिट है पहले ही बताए थे, उससे मैसेंजर आरएनए बाइंड करता है और बनाता है। जैसे मैसेंजर आरएनए बाइंड होता है स्मॉलर सब यूनिट थर्टी एस मैसेंजर आरएनए से, तो बनता है thirty S messenger RNA complex, और फिर thirty S messenger RNA complex जो है बाइंड करता है राइबोसोम का लार्जर सब यूनिट फिफ्टी एस सब यूनिट से, तो बनता है seventy S messenger RNA complex. और फिर मैसेंजर आरएनए और लार्जर सब यूनिट जो मैसेंजर आरएनए है और मैसेंजर आरएनए पे जो कोडिंग सीक्वेंस है उसको रीड करता है anticodon sequence of transfer RNA और स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को लेकर के आता है ए साइट पे। लार्जर और ए साइट कहाँ है? ए तो लार्जर सब यूनिट जो है राइबोसोम का, उसमें दो साइट है, ए साइट ए साइट और P site. A site A site पे ट्रांसफ़र आरएनए का एंटीकोडॉन मैसेंजर आरएनए के कोडॉन को रीड करके स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को अपने अमाइनो एसिड साइट से बाइंड करके ए साइट पे लाता है और वो मूव करता है फिर पी साइट पे, फिर दूसरा अमाइनो एसिड एंटीकोडॉन, दूसरा ट्रांसफ़र आरएनए अपने एंटीकोडॉन से दूसरा स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को ए साइट पे लाता है और दोनों चार्ज्ड ट्रांसफ़र आरएनए का अमाइनो एसिड के बीच में peptide bond form bond formation होता है और इस तरह से इनिशिएशन स्टार्ट होता है। और मैसेंजर आरएनए पे इनिशिएशन कोडॉन पाया जाता है एयूजी, जो इनिशिएट करता है प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन को। और मैसेंजर आरएनए पे स्टॉप कोडॉन भी है U A A, U A G, U G A, AMBA okra और ओबल, जो ट्रांसलेशन को स्टॉप कर देगा मैसेंजर आरएनए से बाइंड करके। और मैसेंजर आरएनए पे अनट्रांसलेटेड रीजन भी होता है जो ट्रांसलेट नहीं होता है, और ये फाइव प्राइम एंड पे भी पाया जाता है और थ्री प्राइम एंड पे भी पाया जाता है before the start codon and at the three prime end after the stop codon. अब इनिशिएशन कैसे होगा? तो जैसे ही थर्टी एस सब यूनिट बाइंड करता है राइबोसोम का मैसेंजर आरएनए से, तो मैसेंजर आरएनए का स्टार्ट स्टार्टिंग कोडॉन है एयूजी, जिसको ट्रांसफ़र आरएनए का एंटीकोडॉन रीड कर लेता है और ट्रांसफ़र आरएनए उसको रीड करके स्पेसिफिक अमाइनो एसिड मिथियोनिन को ए साइड पे ले आता है और मिथियोनिन वाला ट्रांसफ़र आरएनए मिथियोनिन से चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए फिर ए साइड से मूव करने लगता है पी साइड पर और ट्रांसफ़र आरएनए दूसरा आता है जो दूसरा कोडॉन को मैसेंजर आरएनए से रीड करता है, मैसेंजर आरएनए के रीड करता है अपने एंटीकोडॉन से और दूसरा अमीनो एसिड को लाता है और इस तरह से इनिशिएट हो जाता है फॉर्मेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन। अब इलोंगेशन होगा तो अनदर अमाइनो एसिड जो है specific transfer RNA messenger RNA के कोडॉन को रीड करता है, फिर ए साइड पे लाता है। प्रीवियसली चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए जो है अपने अमाइनो एसिड के साथ पी साइड पे चला जाता है। अब ए साइड पे भी चार्ज ट्रांसफ़र आरएनए है एक अमाइनो एसिड के साथ और पी साइड पे भी है। अब दोनों के बीच में, दोनों साइड ए साइड और पी साइड बहुत क्लोज हैं, दोनों के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होता है और फिर ये दोनों अमाइनो एसिड एक साथ पी साइट से आगे बढ़ जाते हैं। फिर एक साइड खाली होता है वहाँ पर, फिर दूसरा स्पेसिफिक transfer RNA messenger RNA के कोडॉन को रीड करके फिर तीसरा अमाइनो एसिड को लाता है, फिर वो पी साइट पे मूव कर जाता है और वहाँ पर जा कर के फिर तीसरे अमाइनो एसिड से बाइंड करता है पॉलीपेप्टाइड चेन के द्वारा और इस तरह से 21 अमाइनो एसिड आता है और सबके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बन जाता है, लॉन्ग चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड बन जाता है और क्योंकि सब एक दूसरे से अमाइनो एसिड पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ जाते हैं। उसके बाद अब ट्रांसफ़र आरएनए आता है तो वहाँ पर कोडिंग सीक्वेंस नहीं, स्टॉप कोडन आ जाता है मैसेंजर आरएनए का, अम्बा ओकरा या एप्पल। उसके बाद टर्मिनेशन हो जाता है प्रोटीन ट्रांसलेशन का, प्रोटीन सिंथेसिस बंद हो जाता है और उसके बाद ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन बना था 21 अमाइनो एसिड का, वो रिलीज हो जाता है साइटोप्लाज्म में और प्रोटीन सिंथेसिस होता है। अब हम लोग देख लें लेक ऑपेरन कंसेप्ट क्या है। Lac operon concept, lac operon concept क्या है? अब हम लोग देख लें लेक ऑपेरन कंसेप्ट क्या है। लायन के द्वारा इसको समझ सकते हैं। लेक, लेक ऑपेरन जो है ये काम करता है लैक्टोज शुगर के प्रेजेंस में, इसलिए इसका नाम लैक ऑपेरॉन है। इसको इसको याद रखने के लिए एल आई ओ एन मतलब एल से होता है लेक ऑपेरॉन, आई से इंड्यूसिबल इन बैक्टीरिया और ये होता है प्रेजेंस ऑफ लैक्टोज शुगर के प्रेजेंस में। लैक ऑपेरॉन में लैक मतलब होता है लैक्टोज शुगर और ये लेक ऑपेरॉन जो है ये जीन पाया जाता है प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया में और ये एग्जाम्पल है पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन का, वह जहाँ पर डिफरेंट जीन कोड करते हैं डिफरेंट एंजाइम के सिंथेसिस के लिए। और लेक ऑपेरॉन जो है पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन का एग्जाम्पल है जो बैक्टीरिया में पाया जाता है और इस पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन में सब जीन जो हैं अलग-अलग कोड करते हैं, अलग सिंथेसिस कोड करते हैं, सिंथेसिस ऑफ अलग-अलग एंजाइम का, किंतु इसमें एक कॉमन प्रो, प्रो, प्रोमोटर जीन होता है और साथ में एक रेगुलेटरी <laughs> जीन होता है आई। यहाँ पे बहुत सारे स्ट्रक्चरल जीन है जो कोड करेगा different synthesis of different enzyme का, मगर ये पूरा लैक ऑपेरॉन है। <clears throat> लैक्टोज शुगर के प्रेजेंस में काम करता है, बैक्टीरिया में पाया जाता है, पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन है, बहुत सारा जीन है जो कोड करता है सिंथेसिस ऑफ डिफरेंट एंजाइम को, किंतु ये जो डिफरेंट स्ट्रक्चरल जीन है इसके साथ एक कॉमन रेगुलेटरी जीन होता है जो प्रोमोटर साइट पे होता है, एक कॉमन प्रोमोटर साइट होता है, प्रोमोटर जीन होता है और एक कॉमन रेगुलेटरी जीन होता है आई। अब हम लोग देख लें स्ट्रक्चर ऑफ लैक ऑपेरॉन, तो इसमें एक कॉमन प्रोमोटर जीन है और एक रेगुलेटरी जीन होता है आई और एक ऑपरेटर साइट होता है और इसमें तीन स्ट्रक्चरल जीन है Z Y N A. I gene जो है इसको हम लोग रेगुलेटरी जीन भी बोलते हैं। रेगुलेटरी जीन मतलब ये रेगुलेट करेगा सिंथेसिस ऑफ लैक्टोज या इनहिबिट करेगा, इसलिए इसको रेगुलेटरी जीन कहते हैं। ये क्या करता है, ये कोड करता है रिप्रेशर मैसेंजर आरएनए को और ये रिप्रेशर मैसेंजर आरएनए फिर कोड करता है सिंथेसिस ऑफ रिप्रेशर प्रोटीन को। <clears throat> अगर लैक्टोज शुगर नहीं है मीडियम में, इंड्यूसर, लैक्टोज को इंड्यूसर कहते हैं, तो उस समय में इंड्यूसर या लैक्टोज के एब्सेंस में ये जो रिप्रेशर मैसेंजर आरएनए से रिप्रेशर मैसेंजर प्रोटीन बनाता, रिप्रेशर प्रोटीन बनाता, ये ऑपरेटर साइन में बाइंड हो जाता है, जिसके कारण ये ऑपरेटर साइन में जैसे ही बाइंड हो जाता है ये इनएक्टिवेट कर देता है आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम को और तीनों स्ट्रक्चरल जीन भी जो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट था उसको भी इनएक्टिवेट कर देता है।
और आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम को ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए रोक देता है। और तीन तो स्ट्रक्चरल जीन है, Z gene, Y Z gene, Y gene और ए जीन। जेड जीन जो है ये स्ट्रक्चरल जीन है और ये कोड करता है एंजाइम सिंथेसिस के लिए और उस एंजाइम का नाम है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ठीक है, <clears throat> which is responsible for the hydrolysis of lactose sugar. और लैक्टोज का जब हाइड्रोलाइसिस होता है तो बनता है मोनोसेकेराइड दो टो, glucose and galactosidase, one molecule of glucose and one molecule of galactose. दूसरा है वाई जीन। वाई जीन जो है it, it codes for the synthesis of enzyme permease, और परमिएज एंजाइम जो है ये परमिलेट सेल मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी को बढ़ाता है और सेल मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी बढ़ जाने से सेल में इन लैक्टोज की एंट्री बढ़ जाता है सेल के साइटोप्लाज्म में। तीसरा जीन है ए जीन, ये कोड करता है ट्रांस एसिटाइलेज एंजाइम के सिंथेसिस को, किंतु इसका फंक्शन अभी तक नहीं पता चला। तो यहाँ पर तीन जीन चाहिए लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म के लिए, और इस ऑपेरॉन कंसेप्ट में लैक्टोज इंड्यूसर है और लैक्टोज को इंड्यूसर कहते हैं क्योंकि ये सबस्ट्रेट है बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम के लिए, और लैक्टोज इंड्यूसर है और ये स्विच ऑन और स्विच ऑफ करता है लैक ऑपेरॉन को। अगर मीडियम में है तो लैक ऑपेरॉन स्विच ऑन रहेगा, अगर मीडियम में लैक्टोज एब्सेंट है तो लैक ऑपेरॉन स्विच ऑफ हो जाता है, मतलब लैक्टोज का ब्रेकडाउन नहीं होता है। तो ये पूरा लैक ऑपेरॉन का जीन है, ये पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन है। इसमें तीन स्ट्रक्चरल जीन होता है, जेड, वाई एंड ए, और उसमें एक ऑपरेटर साइट होता है, एक कॉमन प्रमोटर जीन साइट होता है, एक रेगुलेटरी साइट होता है। रेगुलेटरी जीन साइट में को आई कहते हैं, स्मॉल आई से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये कोड करता है synthesis of repressor messenger RNA, और रिप्रेसर मैसेंजर आरएनए कोड करता है रिप्रेसर प्रोटीन को। अगर मीडियम में लैक्टोज नहीं है तो रिप्रेसर साइट बाइंड कर जाता है ऑपरेटर साइट से, और ऑपरेटर साइट पे जैसे ही बाइंड करता है ये इनहिबिट करता है आरएनए पॉलीमरेज को इन एब्सेंस ऑफ लैक्टोज। और आरएनए पॉलीमरेज का एक्टिविटी जब इनहिबिट हो जाता है तो ये तीन जो स्ट्रक्चरल जीन है ओपेरॉन साइट पे, ये तीनों जीन का एक्टिविटी को स्टॉप करता है, उसको ट्रांसक्राइब होने नहीं देता है। अगर मीडियम में लैक्टोज है तो क्या होता है, जब regulatory gene repressor messenger RNA बनाता है और उससे जब रिप्रेसर प्रोटीन बनता है तो लैक्टोज इंड्यूसर क्या करता है, रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड कर देता है। तो इसको रिप्रेसर प्रोटीन से जैसे ही लैक्टोज बाइंड हो जाता है वो रिप्रेसर प्रोटीन को ऑपरेटर साइट पे बाइंड नहीं होने देता, जिससे आरएनए पॉलीमरेज जीन भी एक्टिव हो जाता है, ऑपरेटर साइट पे एक्टिव है और स्ट्रक्चरली एक्टिव है, इसलिए तीनों जीन स्ट्रक्चरली एक्टिव हो जाता है। तो लैक्टोज को इंड्यूसर बोलते हैं क्योंकि ये सबस्ट्रेट है एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज का, जिसको कि बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम तोड़ता है और वन यूनिट ऑफ ग्लूकोज और वन यूनिट ऑफ गैलेक्टोज बनाता है। तो लैक्टोज रेगुलेट करता है, यानी ये इस ऑपेरन को <clears throat> switch off और स्विच ऑन करता है। तो रेगुलेटरी जीन जब रिप्रेशर प्रोटीन बनाया था तो लैक्टोज मीडियम में प्रेजेंस था, तो ये क्या किया, रिप्रेशर प्रोटीन से बाइंड कर दिया और बाइंड करने से लैक्टोज रिप्रेशर प्रोटीन से, तो रिप्रेशर प्रोटीन अब वो ऑपरेट, ऑपरेटर साइट पे बाइंड नहीं कर सकेगा लैक ऑपेरन के, तो रिप्रेशर जो है इनएक्टिवेट हो गया और अब आरएनए पॉलीमरेज एक्टिव हो जाएगा प्रोमोटर साइट पे और ट्रांसक्रिप्शन होगा तीनों स्ट्रक्चरल जीन का, और तीनों स्ट्रक्चरल जीन कोड करेंगे मैसेंजर लैक मैसेंजर आरएनए में synthesis of three different enzyme, जैसे जेड स्ट्रक्चरल जीन ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम को सिंथेसिस करेगा और ये लैक्टोज जो सबस्ट्रेट है मीडियम में उसको ब्रेक डाउन करेगा वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज में, वन मॉलिक्यूल ऑफ गैलेक्टोज में। वाई स्ट्रक्चरल जीन जो है वो कोड करेगा सिंथेसिस ऑफ एंजाइम परमिएज का, जो सेल परमिबिलिटी को बढ़ा देता है और मोर लैक्टोज को सेल साइटोप्लाज्म में एंट्री में हेल्प करता है। और ए जीन जो है स्ट्रक्चरल जीन ट्रांसएसिटाइलेज को प्रमोट करता है सिंथेसिस के लिए, मगर इसका फंक्शन नहीं पता अभी तक। तो इसलिए लैक ऑपेरॉन को हम लाइन कॉन्सेप्ट से याद कर सकते हैं। Lac operon in presence of lactose, no lactose medium में अगर लैक्टोज नहीं था तो कोई ये प्रोमोटर जीन पे जो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम था वो इनएक्टिव था, ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप हो गया, कोई भी जीन एंजाइम स्पेसिफिक एंजाइम को सिंथेसिस नहीं कर पाया क्योंकि रिप्रेसर है आरएनए ऑपरेटर साइट से बाइंड हो गया। जब मीडियम में लैक्टोज आ जाता है तो लैक्टोज जो है रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड कर जाता है, रिप्रेसर प्रोटीन को ऑपरेटर साइट पे बाइंड नहीं कर सक करने देता, प्रोमोटर जीन एक्टिवेट हो जाता है, आरएनए पॉलीमरेज एक्टिव, एक्टिव हो जाता है, जिससे ट्रांसक्रिप्शन एक्टिव हो जाता है, तीनों स्ट्रक्चरल जीन ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव हो जाते हैं और ये सिंथेसिस करते हैं अपने स्पेसिफिक एंजाइम को और ट्रांसक्रिप्शन चलता है।
तो लैक्टोज से रिप्रेसर बाइंड हो गया, आरएनए पॉलीमरेज एक्टिव हो जाता है, तीनों स्ट्रक्चरल जीन एक्टिव हो जाता है और तीनों स्ट्रक्चरल जीन अपना अपना एंजाइम को सिंथेसिस करते हैं, जैसे जेड जीन बीटा गैलेक्टोसाइडेज को, और जो मीडियम में लैक्टोज उसको तोड़ ब्रेक डाउन करते हैं वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज में, वन मॉलिक्यूल ऑफ गैलेक्टोज में। उसी तरह से वाई जीन जो है परमिएज एंजाइम परमेबिलिटी को बढ़ाता है सेल मेम्ब्रेन के और मोर एंट्री ऑफ लैक्टोज को सेल साइटोप्लाज्म में होने देता है। और ए जीन जो है वो सिंथेसिस करता है स्पेसिफिक एंजाइम ट्रांसएसिटाइलेज को, इसका फंक्शन अननोन है। अब हम लोग देख लें ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है। जीनोम क्या है तो <clears throat> टोटल नंबर ऑफ जीन को हम लोग जीनोम कहते हैं, या डीएनए पे जो total number of haploid set of organism है, किसी भी ऑर्गेनिज्म के हैप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम को हम लोग जीनोम कहते हैं। एचजीपी को मेगा प्रोजेक्ट बोलते हैं क्योंकि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो एक मेगा प्रोजेक्ट है, इसके द्वारा हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, एम्पलीफाई कर सकते हैं डी डीएनए के ऊपर जितना भी जीन जीन का कोडिंग सीक्वेंस है, नॉन कोडिंग सीक्वेंस है ह्यूमन जीनोम में। ह्यूमन जीनोम ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट को हम लोग मेगा प्रोजेक्ट बोलते हैं क्योंकि इसके द्वारा ह्यूमन का जितना भी न्यूक्लियोटाइड है, ह्यूमन जीनोम में जितना भी न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है उसमें कौन सा कोडिंग है, नॉन कोडिंग है, उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसको एनालाइज कर सकते हैं, उसको एम्पलीफाई कर सकते हैं। और इस इस ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट को समझने में लगभग थर्टीन ईयर्स लगा, नाइनटीन नाइन्टी से शुरू हुआ था, टू थाउजेंड थ्री में कंप्लीट हुआ। इसलिए भी ये मेगा प्रोजेक्ट है। और इस प्रोजेक्ट का मेन मोटो क्या है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ह्यूमन जीनोम में आइडेंटिफाई करना और मैपिंग करना सभी जीन का। गोल ऑफ एचजीपी क्या है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का <clears throat> क्या गोल है, तो गोल गोल या main objective of human genome project, human genome project को प्रोजेक्ट का कि ह्यूमन में जितना भी जीन है या जिनका सीक्वेंस है, जिसमें ऑल कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस जो है ह्यूमन जीनोम का, सबको आइडेंटिफाई करना, सबको मैपिंग करना। दूसरा है, इससे पता चला कि identified estimated gene human DNA में जो है बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार है और इस नॉलेज के द्वारा हम लोग डायग्नोस कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं और कुछ दिनों में हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर को ह्यूमन में। क्या क्या मेथडोलॉजीज यूज़ किया गया ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट स्टडी में, तो एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग और दूसरा है blind approach. Express sequence tag में क्या किया गया, ये फर्स्ट अप्रोच है जिसके द्वारा हम लोग कोडिंग सीक्वेंस में ऑल जीन ऑल जीन को पहचान सकते हैं जो कोड करता है न्यूक्लियोटाइड के न्यूक्लियोटाइड में उस जीन कोड को पहचानना जो कोड करता है और जो एक्सप्रेसिव है।
और दूसरा है ब्लाइंड अप्रोच। इसमें हम लोग न्यूक्लियोटाइड या डीएनए का बोथ कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। That is the whole set of genome and mapping of all the gene of human genome. और इसको हम लोग सीक्वेंस एनो-, एनोटेशन टेक्निक भी कहते हैं। और ब्लाइंड अप्रोच जिस साइंटिस्ट के द्वारा किया गया था, सनगर नाम था, first develop method for determination of, Sanger ने सबसे पहले डिटरमाइन किया था gene sequence for amino acid synthesis of protein. Human genome का सैलिएंट फीचर क्या है ह्यूमन जीनोम सीक्वेंस प्रोजेक्ट का? इसके ह्यूमन जीन, जीनोम में टोटल नंबर ऑफ जीन जो है इसमें three one six point three thousand one hundred sixty four point seven nucleotide bases है। ह्यूमन जीनोम में लगभग थर्टी थाउजेंड जीन है, इसमें थ्री थाउजेंड फंक्शनल जीन है। सबसे बड़ा क्रोमोसोम, क्रोमोसोम नंबर वन है जिसपे तो two thousand nine hundred sixty eight gene है। क्रोमोसोम वाई सबसे छोटा जीन है जिसपे टू थर्टी वन जीन पाया जाता है। और एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग के द्वारा हम उस जीन को पहचान सकते हैं जो, जो एक्सप्रेस होता है इन फॉर्म ऑफ आरएनए। अब हम लोग देख लें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है। एलेक एंड जेफरी ने डिस्कवर किया था इस टेक्निक को। इस मेथड के द्वारा हम डीएनए सीक्वेंस ऑफ दो इंडिविजुअल को, टू इंडिविजुअल के डीएनए सीक्वेंस को कंपेयर कर सकते हैं। Among two individual 99.1% base sequence are identical. जब हम कंपेयर करते हैं दोनों इंडिविजुअल का डीएनए सीक्वेंस को तो 99.1% बेस सीक्वेंस जो है डीएनए का दोनों में आइडेंटिकल है, किंतु 0.1% बेस सीक्वेंस जो है दोनों इंडिविजुअल का डीएनए सीक्वेंस में अलग है, यूनिक है। इस जो 0.1% बेस सीक्वेंस जो दोनों इंडिविजुअल का अलग है, यूनिक है, उसको हम लोग वीएनटीआर बोलते हैं, यानी variable number of tandem repeat बोलते हैं। और यही जो 0.1% बेस सीक्वेंस दोनों इंडिविजुअल का डिफरेंस है, B variable number of tandem repeat, इस बेस सीक्वेंस को ही यूज़ किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। इसमें दो सेट डीएनए का तैयार किया जाता है, एक सेट विक्टिम का होता है और एक है सस्पेक्ट का। ट्राइंग टू कंपेयर, इसमें दो सेट ऑफ डीएनए लेते हैं ये दोनों इंडिविजुअल का, और डीएनए का लेंथ होता है three into ten to the power six base pair of DNA.
और इसमें हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं और डिफरेंट जीन को पता कर सकते हैं स्पेसिफिक रीजन में डीएनए का। तो हम देखिए 99.1% बेस सीक्वेंस दोनों इंडिविजुअल के डीएनए का सेम है, सिर्फ 0.1% जो डीएनए सीक्वेंस है बेस सीक्वेंस <clears throat> वो डिफरेंट है, उसमें रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस है। रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस क्या है? स्मॉल स्ट्रेच ऑफ डीएनए है दोनों इंडिविजुअल का, जो जिसमें डीएनए का जो बेस सीक्वेंस है वो रिपीटेड फॉर्म में रहता है और इस रिपीटेड बेस सीक्वेंस में हायर डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म होता है और जिसके कारण ये जो 0.1% बेस सीक्वेंस है रिपीटेटिव बेस सीक्वेंस का जिसमें पॉलीमॉर्फिज्म रहता है, इसी को यूज़ किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए। इसमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए कहाँ से डीएनए लिया जाता है? डीएनए ब्लड का, हेयर फॉलिकल का, स्किन का, बोन का, सलाइवा का, स्पर्म का, जिसमें variable number of tandem repeat वाला डीएनए सीक्वेंस है, बेस सीक्वेंस है, रिपीटेटिव सीक्वेंस ऑफ डीएनए है जिसमें हाईएस्ट डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म है और इसी, इसी के कारण ये बेस सीक्वेंस को फॉरेंसिक साइंस में यूज़ किया जाता है। और डीएनए को फॉरेंसिक साइंस में भी, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को फॉरेंसिक साइंस में भी, इसके स्टडी में भी यूज़ किया जाता है। To identify the criminal and victim among the criminal of criminal victim and suspect, and it is also used in parental testing. Polymorphism क्या है? Variation at genetic level among organism due to mutation is called polymorphism. सभी ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से समान नहीं है, सब वेरिएशन है और वेरिएशन जहाँ पे जिस बेसिक सीक्वेंस में ज़्यादा वेरिएशन है 0.1% में, जिसमें हायर डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म है और इस पॉलीमॉर्फिज्म के कारण भी वेरिएशन होता है। तो एलेक्स जेफरी ने फर्स्ट यूज किया एस सैट डीएनए को as a probe that shows highest degree of polymorphism. और यहाँ पे जो रिपीटेटिव सीक्वेंस ऑफ डीएनए है, जीन सीक्वेंस है, ये हाईएस्ट डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म को शो करता है। इस, इसलिए इस जीन सीक्वेंस को हम लोग variable number of tandem repeat कहते हैं और इसी जीन सीक्वेंस 0.1% जो जीन सीक्वेंस है इसी को यूज़ किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। रिपीटेटिव डीएनए और सैट डीएनए में क्या अंतर है? DNA sequence which contain small segment of DNA और जो रिपीट करता है मेनी टाइम्स, इसको हम लोग variable number of tandem repeat भी कहते हैं। और सैटेलाइट डीएनए, इसमें हाईली रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस होता है और ये भी मोस्टली यूज़ किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। स्टेप्स क्या है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का? तो सबसे पहले डीएनए को आइसोलेट करना है दोनों इंडिविजुअल से, उसके बाद डीएनए को डाइजेस्ट करना है एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से। एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम सीजर का काम करता है। यहाँ पे विक्टिम और सस्पेक्ट है। 310 to the power six, six base pair of DNA को यूज़ किया गया टू इंडिविजुअल के लिए।
दोनों का डीएनए सीक्वेंस को लिया गया। उसके बाद डीएनए सीक्वेंस को एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से काटा गया, जिसको मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं, जिससे डीएनए का छोटा छोटा फ्रेगमेंट बन गया। अब सेपरेट करेंगे डीएनए फ्रेगमेंट को बाय जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। अब सेपरेटेड डीएनए को नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर पे दिया गया या नाइलॉन पेपर पे दिया गया और इस टेक्निक को हम लोग साउदर्न ब्लॉटिंग कहते हैं। एक तरफ कैथोड होता है, एनोड होता है पॉजिटिव चार्ज, कैथोड होता है, ये नाइट्रोसेल्यूलोज का पेपर होता है, जेल पेपर, और इसमें डीएनए फ्रेगमेंट को डाल देते हैं तो डीएनए फ्रेगमेंट जो है नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव करता है और जो छोटा फ्रेगमेंट होता है वो तेज़ी से मूव करता है in comparison to the larger fragment. इसके बाद सेपरेशन हो जाता है फ्रेगमेंट का। उसके बाद उसको हम लोग सेपरेट फ्रेगमेंट को साउदर्न ब्लॉटिंग से दूसरे पेपर में लेते हैं, नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर में या नाइलॉन पेपर में, जिसको हम लोग साउदर्न ब्लॉटिंग कहते हैं। उसके बाद उसको हाइब्रिडाइज किया जाता है by using the probe V N T R और ऑटो रेडियोग्राफी। उसके बाद detection of hybridized DNA by autoradiography और X-ray and shows many band of the DNA of different size. अब इस तरह से कंपेयर कर सकते हैं two sets of DNA of two individual और कुछ स्पेसिफिक रीजन में अगर डिफरेंट पता चल रहा है रिपीटेटिव सीक्वेंस का डीएनए और कहीं पे सिमिलरिटी दिखाई दे रहा है तो मतलब ये विक्टिम का सस्पेक्ट यही हो सकता है। तो ये जो ऑटोरेडियोग्राम है gives many band of the DNA of the different sizes and और ये डिफरेंट बैंड ऑफ डीएनए जो है ये बताता है डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंडिविजुअल को, और ये different band of DNA which differs करता है individual to individual in a population. Even कि मोनोजाइटिक जाइगोटिक ट्विन में भी ये जो बैंड ऑफ डीएनए है ये अलग होता है। तो आज यहीं तक, उसके बाद नेक्स्ट सेवन चैप्टर करेंगे।